हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से क्विक रिवीजन बैच की अगली वीडियो के अंदर। तो ये हमारा क्विक रिवीजन बैच का सिक्स्थ सेशन है, छठा। आज का जो सेशन रहेगा उसमें हम कवर अप करेंगे हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Syllogism. तो पहली प्रायोरिटी हमारी यही रह रही है कि हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ही पहले कवर अप कर लें, क्योंकि वो स्कोरिंग भी है और जहां पर आपको लगता है कि इसमें कंफ्यूजन रहती है तो वो भी सारी की सारी ओवरकम रहे, ताकि आप अगर मॉक टेस्ट दे भी रहे हैं उनमें आपको प्रॉब्लम्स ना आए। ओके, तो इससे पहले हम ये छह टॉपिक्स जो हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं चुके हैं। उम्मीद करता हूँ ये सारे टॉपिक्स आपने गो थ्रू किए होंगे, पीडीएफ सॉल्व कर ली होंगी, नहीं की तो पहले जाके देख लीजिए इसे। सीक्वेंस वाइज चलेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। और बार बार हमें कमेंट आ रहे हैं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी भाई, या तो आप प्रॉपर वीडियो देखते नहीं हो या आपके कानों को दिक्कत है सुनने में, सिंपल सी बात है। क्योंकि हम हर वीडियो के अंदर बोलते हैं कि जब भी आपको ये वीडियो कहीं भी दिखती है किसी भी डेट को, जैसे ये वीडियो आपकी पब्लिश हो रही है, डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, सपोज ये पब्लिश हो रही है अगस्त में, तो अगस्त 2024 का पीडीएफ बना हुआ है। ऐप के अंदर जाइए, यूट्यूब पीडीएफ नाम का एक टैब होगा, वहां पर जाइए, वहां पर इस सेशन की पीडीएफ मिल जाएगी। जैसे ही इस वीडियो का नेम होगा ना, उसी नेम से आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी मिलेगी। ओके, तो अगर आप वीडियोस देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में आप कोई भी ऐसा कमेंट देखते हैं पीडीएफ से रिलेटेड तो उनको रिप्लाई कर भी दिया करो। ओके, चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। एक दो क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं आपके एग्जाम में। तो सबसे पहले एक जनरल सी इंट्रोडक्शन और रिवीजन कर लेते हैं इस चैप्टर को लेके। तो आपको पता ही है कि Syllogism में आपको स्टेटमेंट और कंक्लूजन्स बेस्ड बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, कथन और निष्कर्ष के ऊपर आधारित। जैसे कि आपके सामने एक स्टेटमेंट रखी गई है, ऑल पेन्स आर पेंसिल्स, के सभी पेन्स जो हैं वो किसका पार्ट है, पेंसिल्स का। तो आपको पता ही है जितने भी हमारे पास ये पैरामीटर्स रहते हैं इनका डेली लाइफ के साथ कोई भी कनेक्शन नहीं है। अगर सभी पेन्स पेंसिल्स हैं तो हर एक पार्ट को, हर एक पैरामीटर को हम आइडेंटिफाई करके देख लेते हैं। जो पहला पैरामीटर है इसको हम क्या बोलते हैं, क्वांटिफायर। मैटर नहीं करेगा कि ये टर्म्स क्या क्या हैं, सिर्फ सुन लीजिए। क्वांटिफायर जो किसी भी चीज की क्वांटिटी को डिस्क्राइब करेगा। नेक्स्ट हमारा जो पैरामीटर है इसको हम क्या बोलते हैं, सब्जेक्ट।
नेक्स्ट, ये जो थर्ड पैरामीटर है इसको हम क्या बोलते हैं? कॉप्यूला। कॉप्यूला का मतलब क्या होता है? योजक या जॉइनर, दो पैरामीटर्स को आपस में क्लब करे। और जो आखिरी पैरामीटर है इसको हम क्या बोलते हैं? प्रेडिकेट। तो किसी भी स्टेटमेंट के अंदर आपके ये चार पैरामीटर्स तो एग्जिस्ट करेंगे ही करेंगे। कौन कौन से? क्वांटिफायर, एक रहेगा आपका सब्जेक्ट, दूसरा रहेगा आपका फिर उसके बाद कॉप्यूला, फिर उसके बाद प्रेडिकेट जो आपके सब्जेक्ट को हमेशा फॉलो करता है। अब जो क्वांटिफायर आपका यहां पर यूज होगा, इस क्वांटिफायर से ही आपकी पूरी की पूरी स्टेटमेंट डिफाइन होती है। जल्दी से खत्म करेंगे। तो इस क्वांटिफायर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, कौन कौन से? यूनिवर्सल और दूसरा है आपका पर्टिकुलर। ये स्टेटमेंट का पार्ट अभी डिस्कस कर रहे हैं, यूनिवर्सल और पर्टिकुलर। दो पोर्शन जो हैं इस क्वांटिफायर के डिफाइन किए गए हैं कि क्वांटिटी कौन डिसाइड करके बताता है पेन्स और पेंसिल में, वो हमेशा क्वांटिफायर डिसाइड करके बताता है। ओके, यूनिवर्सल का मतलब एफर्मेटिव भी होता है जिसमें सारी चीजें कंसीडर की जाती हैं हंड्रेड परसेंट। अब यही दोनों चीजें यूनिवर्सल पॉजिटिव भी होती हैं और यूनिवर्सल नेगेटिव भी हैं। सिमिलरली आपका ये पर्टिकुलर का पोर्शन पॉजिटिव वे में भी गिवन होता है आपको और नेगेटिव वे में भी गिवन होता है। तो यहां पर आपको इन टर्म्स का ध्यान रखना होता है कि यूनिवर्सल पॉजिटिव में कौन कौन से क्वांटिफायर इंक्लूड होते हैं और यूनिवर्सल नेगेटिव में कौन कौन से क्वांटिफायर इंक्लूड होते हैं। तो अगर आपको नहीं पता तो इन्हें नोट डाउन कर लीजिए कि सबसे पहले अगर मैं बात करूं यूनिवर्सल पॉजिटिव की या एफर्मेटिव पॉजिटिव की, तो मोस्ट कॉमन क्वांटिफायर यूज होने वाला इसमें कौन सा है? ऑल, जिसमें सभी चीजें कंसीडर हो जाती हैं, काउंट हो जाती हैं, जैसे सभी पेन्स पेंसिल्स का पार्ट है all. All pianos are guitars, सभी पियानोज दुनिया में जितने भी हैं वो सारे के सारे गिटार्स हैं। और मॉनिटर्स आर कीबोर्ड, सारे मॉनिटर्स जो वो किसका पार्ट है? कीबोर्ड्स का पार्ट है। तो ऑल से रिलेटेड जितनी भी स्टेटमेंट रहेंगी वो सारी किसका पार्ट रहेंगी? यूनिवर्सल पॉजिटिव का या एफर्मेटिव पॉजिटिव का। इसके अलावा कौन से ऑल्टरनेट क्वांटिफायर यूज हो सकते हैं? ईच, अगर आपको गिवन हो each pen is a pencil, हर एक पेन पेंसिल का पार्ट है। ईच की जगह आपको पैरामीटर यूज हुआ एवरी, आपको कोई पर्टिकुलर नेम आ गया, पर्टिकुलर नेम जैसे राम इज अ बॉय एक पर्टिकुलर नेम है, फुल्ली डिफाइंड हो रहा है, तो वो भी यूनिवर्सल पॉजिटिव का part. Any, one, hundred percent pens are pencil, तो ये सारे का सारा किसका पार्ट है? यूनिवर्सल पॉजिटिव का। यूनिवर्सल नेगेटिव में कौन कौन से क्वांटिफायर यूज होते हैं वो भी देख लीजिए। सिर्फ एक ही यूज होता है most of the time, no, but none of these, ऐसा कुछ भी मार्क करके चल सकते हैं। वैसे आपको नो ही दिखाई देगा मोस्ट ऑफ द टाइम. तीसरा पैरामीटर है आपका पर्टिकुलर पॉजिटिव को लेके। हाँ जी, पर्टिकुलर पॉजिटिव में कौन कौन से क्वांटिफायर यूज होते हैं? सम, जिसमें कुछ हिस्सा डिफाइंड हो। सम के बाद फ्यू, सेवरल, लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, क्योंकि काफ़ियों को कंफ्यूजन होती है कि ये क्वांटिफायर यूज हुआ, इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। मोस्टली, इसके अलावा प्लेंटी ऑफ, या आपको परसेंटेज की फॉर्म में दे दिया, like 69 percentages pencils are pen, 58% pianos are guitars, fully defined तो नहीं हो रहा, ठीक है। Partially, some, few, several, many, mostly ये आ गया। तो ये सारे का सारा फुल्ली डिफाइंड नहीं हो रहा पोर्शन, किसी पोर्शन के कुछ या ज़्यादातर पार्ट की बात हो रही है, तो वो किसके अंडर एग्जिस्ट करेगा, पर्टिकुलर पॉजिटिव। तो यही चीज़ आपको आती है पर्टिकुलर नेगेटिव के केस में भी। हाँ, एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज होता हो जाते हैं, ये कहीं कंक्लूजन का पार्ट तो नहीं है, निष्कर्ष का पार्ट एटलीस्ट, तो ये भी पर्टिकुलर पॉजिटिव के अंडर ही कंसीडर किया जाता है। पर्टिकुलर नेगेटिव में एक ही पैरामीटर आप ध्यान रखिए, that is some not, okay, कि कुछ हिस्सा पेन्स का पेंसिल्स नहीं है, some pens are not pencils, some pianos are not guitars, etcetera etcetera, ठीक है। चलो, तो ये तो रहा स्टेटमेंट का पार्ट। फिर आते हैं हमारे पास कंक्लूजन्स, निष्कर्ष। तो मेनली देखा गया है दो ही तरह के कंक्लूजन जो हैं एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं। वैसे एग्जिस्ट तो तीन तरह के करते हैं, बट एग्जाम में आपको दो टाइप के कंक्लूजन पूछे जाते हैं। वो कौन कौन से हैं? पहला है आपका श्योरिटी बेस्ड कंक्लूजन, दूसरा है आपका पॉसिबिलिटी बेस्ड कंक्लूजन, संभावना के ऊपर आधारित। तो क्वांटिफायर तो आइडिया लग गया आपको, क्वांटिफायर होता क्या है, जो क्वांटिटी डिफाइन करता है सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में। और अब कंक्लूजन आपका श्योरिटी बेस्ड है या पॉसिबिलिटी बेस्ड है, निश्चित रूप से निष्कर्ष देखने हैं या संभावना के ऊपर आधारित देखने हैं, वो हमेशा कौन बताता है आपको, कॉप्यूला। अगर तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के इन बिटवीन जो ये कॉप्यूला यूज हुआ है, इसमें टर्म्स हैं इज एम आर से रिलेटेड, ये रटने का तरीका है, जज कैसे करेंगे। तो अगर इज एम आर ऐसी डेफिनेट टर्म्स यूज हुई हैं तो मतलब वो श्योरिटी बेस्ड कंक्लूजन है। अगर इस कोपुला में इज एम आर की बजाय आपको प्रोबेबल टर्म्स आ जाती हैं, जैसे कि कैन बी, मे बी, और आपको फ्रेज अवेलेबल हो अलग से बीइंग अ पॉसिबिलिटी, क्या ये संभावना है, वो आपको पढ़ते ही पता चल जाएगा, तो वो पॉसिबिलिटी बेस्ड कंक्लूजन है। तो एग्जाम में दोनों ही इंपॉर्टेंट है। अब इसके अलावा मैं आपको पहले ही कन्वे कर दूं, स्टूडेंट्स को काफी कम आइडिया है इस टाइप के कंक्लूजन का। एक तो स्टेटमेंट के अंदर ओनली अ फ्यू का केस।
चांसेस पूरे हैं, किसी भी शिफ्ट में पूछा जा सकता है। ओनली अ फ्यू का केस, ये स्टेटमेंट का पार्ट है, तो ये सम और सम नोट दोनों का कॉम्बिनेशन है। जब ये क्वेश्चन आएगा स्टेटमेंट के अंदर तब मैं और ज्यादा क्लियर करूंगा। ओनली अ फ्यू के अलावा एक ओनली का केस भी सेफ साइड लेके चलेंगे हम, ठीक है। ये स्पेशल केसेस में आता है। और कंक्लूजन्स के अंदर, ये स्टेटमेंट के अंदर है, कथन के अंदर यूज होता है, और कंक्लूजन के अंदर एक पैरामीटर यूज होता है कैन नेवर का। तो अभी स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है इन टर्म्स को लेके कि ओनली अ फ्यू के क्या है, कैन नेवर का केस क्या है, ये सारे के सारे पैरामीटर हम कवर करेंगे क्वेश्चंस का रेफरेंस लेके। तो सेशन को एंड तक देखिएगा। जो भी आपके सामने क्वेश्चन आता है सबसे पहले कोशिश यही करना कि आप उसे खुद से अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद ही वीडियो सॉल्यूशन के ऊपर जाना। और कंक्लूजन में इसी के अलावा अभी तक बहुत दिक्कत आ रही है बच्चों को आइदर और के पेयर को भी लेके, तो वो भी कवर अप करेंगे। क्वेश्चन में सारी चीजें इंक्लूड हो जाएंगी। पिछले साल 2023 में जितने भी एग्जाम हुए एसएससी के, उनमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने उठाए हैं और अलग से भी इंक्लूड किए हैं। मुझे लगता है कि ये चीज़ें दे, चीज़ें देना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछी जा सकती हैं। जैसे ओनली का केस अभी तक नहीं पूछा गया, बट मैं आपको एक दो क्वेश्चन के थ्रू इसका कन्वे करूंगा कंसेप्ट क्या है। हर एक चीज़ कवर अप करेंगे क्वेश्चंस का रेफरेंस लेके। तो सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फ्री के मार्क्स आपके बनते हैं, सेशन को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। चलो, पैरामीटर्स अगर नहीं ध्यान में थे तो इन्हें नोट डाउन कर सकते हो आप, ओके, या स्क्रीनशॉट ले लो। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। तो यहां पर देखिए वेन डायग्राम थोड़ा केयरफुली ड्रॉ करना है, क्योंकि आपने अगर क्वेश्चन में दी गई स्टेटमेंट्स का ही वेन डायग्राम गलत बना दिया तो कंक्लूजन कहां से आपके सही हो जाएंगे, ओके। तो कुछ एक ट्रिक्स भी हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प करेंगी बिना वेन डायग्राम बनाए, वो भी मैं आपको कुछ एक क्वेश्चन में, वो स्पेशल केसेस में आते हैं, वो भी धीरे धीरे कन्वे करूंगा। पहला क्वेश्चन है, कहता ऑल प्लेट्स आर बाउल्स, सभी की सभी प्लेट्स जो हैं वो किसका पार्ट है, बाउल्स का पार्ट है। ऑल प्लेट्स आर बाउल्स। और कहता है कोई भी बाउल जो है वो ग्लास नहीं है, no bowl is a glass, कोई भी हिस्सा बाउल का ग्लास नहीं है। सम ग्लासेस आर वेसल्स, कुछ हिस्सा ग्लासेस का ऐसा है जो वेसल्स बन के बैठे हैं। तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं, तो आपको इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऑल वाला पोर्शन क्या वेन डायग्राम कैसे बनाया जाता है, नो कैसे डिफाइन किया जाता है और सम कैसे डिफाइन किया जाता है, ठीक है। चलो क्वेश्चन के ऊपर अप्रोच करने से पहले जितने भी आपको ये कंक्लूजन्स दिए जाएंगे इन पे नहीं जाना। जो भी आपने इन स्टेटमेंट्स का वेन डायग्राम बनाया है, सबसे पहले ये पैरामीटर उठाइए जिनके बीच में आपको डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन गिवन है, या ऐसे पैरामीटर्स उठाइए जिनमें नेगेटिव रिलेशन बन रहा हो विद इन द स्टेटमेंट्स. अब आपको जो डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन गिवन है वो बाउल्स और ग्लासेस के बीच में गिवन है कि कोई भी हिस्सा बाउल का ग्लासेस नहीं है। अगर बाउल्स ग्लासेस नहीं है फिर ग्लासेस भी बाउल्स नहीं है, रिवर्स भी ट्रू होता है।
अगर बाउल्स ग्लासेस नहीं है तो बाउल्स के अंदर जो पोर्शन आ रहा था किसका, प्लेट्स का, वो भी ग्लासेस नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली प्लेट्स भी तो किसका पार्ट है, बाउल्स का ही पार्ट है। तो जैसे ही आप नेगेटिव क्रॉस या डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन देख लेते हैं, नेगेटिव रिलेशन जज कर लेते हैं विद इन द पैरामीटर्स, आपका 60 टू 70% क्वेश्चन वहीं सॉल्व हो जाता है। रेस्ट 30 टू 40% जो पेंडिंग रहता है वो क्वेश्चन कंक्लूजन के आंसर ट्रू फॉल्स मार्क करने में लगेगा। ओके, तो पहले नेगेटिव रिलेशन को जज कर लिया करो। तो पहले में देखो क्या कहता है, कहता है सम ग्लासेस आर प्लेट्स, कुछ हिस्सा ग्लासेस का प्लेट्स है। अब देखिए ग्लासेस ये रहा पोर्शन, प्लेट्स का पोर्शन ये रहा, क्या ग्लासेस और प्लेट्स के बीच में कोई कॉमन रिलेशन बन रहा है? More over surety based conclusion है, और श्योरिटी बेस्ड कंक्लूजन का मतलब क्या होता है? डेफिनेट, निश्चित रूप से। आपको अपने एंड से कुछ भी एज्यूम नहीं करना होता। जो डाटा गिवन है आपको, जो पैरामीटर के बीच में रिलेशन दिया गया है, सिर्फ उसी को ही कंसीडर करना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता। जहां कहीं भी आप अपने एंड से एजम्पशन लगा लेते हैं, पूर्व धारणा, वहीं पर ही आपका क्वेश्चन गलत हो जाता है। जो दिया गया है उसी सोच, उसी को सच मान के चलना है। क्या दिया गया है? सभी प्लेट बाउल्स है, कोई बाउल ग्लास नहीं है, और सभी कुछ ग्लास जो है वो वेसल बन के बैठे हैं, बस यही दिया गया है। इसके अलावा कुछ भी एज्यूम नहीं करना श्योरिटी बेस्ड कंक्लूजन में, ठीक है। अब वो क्या कहता है, कहता है कुछ ग्लासेस प्लेट्स हैं, तो आपको ग्लासेस का कुछ पोर्शन जो है वो प्लेट के अंदर विजिबल नहीं हो रहा, तो जो चीजें विजिबल नहीं हो रही श्योरिटी में वही कंक्लूजन क्या होते हैं, फॉल्स। चीजें दिखनी चाहिए एज इट इज। दूसरा क्या कहता है, कहता है सम बाउल्स आर प्लेट, कुछ हिस्सा बाउल्स का प्लेट्स बन के बैठे हैं। अब ध्यान से समझिए कंसेप्ट क्या कहता है, सभी प्लेट किसका पार्ट है, बाउल्स का, मतलब के पूरा का पूरा प्लेट जो है वो किससे भरा हुआ है, बाउल्स से भरा हुआ है। बट इसने किसकी डिमांड की है, कुछ बाउल्स ऐसी हैं जो प्लेट्स हैं। अब कुछ बाउल्स कौन सी हैं जो प्लेट्स बन के बैठी हैं, ये वाली, ये देखिए बाउल्स का कुछ पोर्शन किसने घेरा हुआ है, प्लेट्स ने ही तो घेरा हुआ है, सारा नहीं कुछ, तो सम की ही तो बात की जा रही है। तो जो चीजें आपको विजिबल हैं वो श्योरिटी में बिल्कुल ट्रू होती है। ओके, तीसरा कहता है सम वेसल्स आर बाउल्स, कुछ हिस्सा वेसल्स का बाउल्स के बीच में आ रहा है। ये देखो वेसल्स का पार्ट ये रहा, बाउल्स का पोर्शन ये रहा, क्या आपको कोई ना कोई पोर्शन वेसल का बाउल के अंदर दिखाई दे रहा है, कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे हो, नहीं विजिबल, तो इसलिए ये वाला निष्कर्ष भी गलत हो गया। आंसर क्या मार्क करेंगे, ओनली सेकंड फॉलोज, केवल और केवल दूसरा निष्कर्ष अनुसरण करता है। तो श्योरिटी में वही चीजें कंसीडर की जाएंगी जो आपको विजिबल हो रही हो। ओके, तुक्के नहीं मारने हैं।
Next, some spoons are black, कुछ हिस्सा स्पून का ऐसा है जो ब्लैक बन के बैठे हैं। सभी के सभी ब्लैक जो हैं वो क्रोज का पार्ट है और कोई भी क्रो जो है वो प्लेट का पार्ट नहीं है। वही बात आ गई, सबसे पहले नेगेटिव रिलेशन को पकड़ लो। क्रो प्लेट नहीं है तो ब्लैक भी प्लेट नहीं है, तो पूरा कंप्लीट पोर्शन नेगेटिव रिलेशन में कौन कौन बैठा हुआ है? क्रो और प्लेट का, ब्लैक और प्लेट का। ठीक है, चलो निष्कर्ष देखिए यहां पर क्या कहता है। पहला कहता है सम ब्लैक आर स्पून्स, क्या कुछ हिस्सा ब्लैक का स्पून के अंदर आ रहा है? ये देखिए ब्लैक ये रहा, स्पून ये रहा, दोनों आपस में कुछ ना कुछ कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे हैं, क्योंकि अगर कुछ हिस्सा स्पून का ब्लैक के अंदर है तो यही पोर्शन ब्लैक का स्पून भी तो बन के बैठे हैं, तो कॉमन कनेक्टिविटी है दोनों के बीच में, दिखाई भी दिया, तो पहला निष्कर्ष बिल्कुल सही है। दूसरा कहता है ऑल क्रोज आर ब्लैक, सभी के सभी क्रोज जो हैं वो ब्लैक बन के बैठे हैं। अब आपको देखिए क्या गिवन था, सभी ब्लैक जो हैं वो किसका पार्ट है? क्रोज का। क्या आपको सारे के सारे क्रोज ब्लैक के अंदर इस तरह से विजिबल हो रहे हैं? अगर यहां पर ऑल की बजाय सम पूछा जाता कि कुछ हिस्सा क्रोज का ब्लैक है, तो मेरा यह निष्कर्ष सही होता, क्योंकि कुछ की बात की जा रही है। बट यहां तो ऑल पूछा गया, कहता सभी के सभी क्रोज ही ब्लैक का पार्ट है। क्या आपको सारा क्रोज ब्लैक के अंदर अवेलेबल है? आपको तो सारे ब्लैक क्रोज बन के दिखाई दे रहे हैं, सारा क्रोज थोड़ा ब्लैक के अंदर अवेलेबल है। तो जो चीज विजिबल नहीं है वो श्योरिटी में क्या होती है? हमेशा फॉल्स। तीसरा कहता है no plate is a crow. अब जब भी आपको नो से रिलेटेड कोई भी कंक्लूजन पूछा जाए, कोई भी निष्कर्ष आए, जिन दो पैरामीटर्स में नो से रिलेटेड कंक्लूजन पूछा जाएगा उन दो पैरामीटर्स के बीच में आपको नेगेटिव या डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन दिखना चाहिए। कहता कोई भी प्लेट क्रो नहीं है तो उसके लिए प्लेट और क्रो में देखो क्रॉस अवेलेबल है, क्रो प्लेट नहीं है तो प्लेट भी क्रो नहीं है। और नो पूछा गया प्लेट और क्रो में, तो देखो प्लेट और क्रो में क्रॉस विजिबल हुआ, तो इसलिए आपका तीसरा निष्कर्ष भी सही है। हम कुछ भी एज्यूम नहीं कर रहे हैं, जो डाटा हमें दिखाई दे रहा है उसी को ही सच मान के चल रहे हैं। तो आंसर इसमें क्या रहेगा? फर्स्ट और थर्ड कंक्लूजन फॉलो, पहला और तीसरा दोनों अनुसरण करते हैं। ओके, देखो पेशेंस के साथ देखना है, थोड़ी स्पीड मंदी रखूंगा मैं स्टार्टिंग के अंदर, क्योंकि आप में से काफी ऐसे होंगे जो पहली बार मुझसे पढ़ रहे होंगे, तो ट्यूनिंग मैच भी होनी चाहिए ना, कंसेप्ट पे अकॉर्डिंगली पहुंचना चाहिए दिमाग में, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए चीज़ों को। ओके, तो जो ऑलरेडी मुझसे पढ़ते आ रहे हैं उनको वे ऑफ टीचिंग मेरा पता है, हैबिट बन रखी है, अपने अकॉर्डिंगली स्पीड मैनेज कर सकते हो, कम ज़्यादा बना लीजिए। मैं स्टार्टिंग में इसी पेस के साथ ही चलूंगा, धीरे धीरे स्पीड हम बढ़ा लेंगे। ठीक है, चलो अगला।
ऑल राइस आर वीट, सभी पोर्शन राइस का क्या बन के बैठे हैं, वीट बन के बैठे हैं। कुछ वीट ऐसे हैं जो पल्सेस हैं, कुछ हिस्सा वीट का क्या बन के बैठे हैं, पल्सेस, और कोई भी पल्सेस जो है वो वेजिटेबल नहीं है, कोई भी हिस्सा पल्सेस का वेजिटेबल नहीं है। ठीक है, अब कई पता क्या कहते हैं कमेंट करके, हिंदी में पढ़ाओ। ये हिंदी में नहीं पढ़ा रहा हूं तो कैसे पढ़ा रहा हूं मैं, मुझे तो समझ नहीं आ रही। कोई भी हिस्सा पल्सेस का वेजिटेबल नहीं है। अब ए बी सी डी तो आती होगी ना हिंदी मीडियम वालों को, क्या वो भी नहीं आती? पी फोर पल्सेस हो गया, वी फोर वेजिटेबल हो गया। अब इसमें कंप्लीट हिंदी यूज करूं, आप खुद सोचिए इस चीज को। प्रॉपर आपका जो यहाँ पर टीचिंग सेशन इंग्लिश लैंग्वेज में चल रहा हो ना, फिर मेरी जवाबदेही है, नहीं भाई मैं गलत पढ़ा रहा हूँ। अब जब बाइलिंगुअल ही चल रही हैं चीज़ें, इंग्लिश वालों को भी दिक्कत ना हो, हिंदी वालों को भी दिक्कत ना हो, तो टीच मैं वैसे ही करवाता हूँ। ठीक है, तो इस तरह आप चीज़ों को कंसीडर कर लिया करो। इसलिए आपको पूरे का पूरा वर्ड मेंशन नहीं करता हूं मैं, सिर्फ पहला लेटर लिख लिया, वहीं से ही क्लैरिटी होगी। यहां पर आर फॉर राइस है, डब्ल्यू फॉर वीट है, पी फॉर पल्सेस है, वी फॉर वेजिटेबल है। बताओ, क्लियर होनी चाहिए बस चीजें। निष्कर्ष देखिए, पहला कंक्लूजन क्या कहता है, डायरेक्ट क्रॉस पता लग गया, पल्सेस और वेजिटेबल्स के बीच में है। सम वेजिटेबल्स आर राइस, क्या कुछ हिस्सा वेजिटेबल्स का राइस के अंदर दिख रहा है? ये देखो, ये रहा वेजिटेबल का पार्ट, ये रहा राइस का पार्ट। क्या कोई कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे हैं आपस में? बिल्कुल भी नहीं। तो पहला निष्कर्ष हो गया गलत। सम पल्सेस आर राइस, क्या कुछ हिस्सा पल्सेस का राइस के अंदर आ रहा है? ये देखो, ये रहा पल्सेस का पार्ट, ये रहा सारा राइस का पार्ट। क्या पल्सेस और राइस के अंदर कोई कॉमन कनेक्शन दिखाई दिया? विजिबल नहीं है, डाउटफुल केस है, तो ये वाला कंक्लूजन भी गलत। ठीक है, तीसरे पे आइए, सम वेजिटेबल्स आर वीट, कुछ हिस्सा वेजिटेबल्स का वीट के अंदर आ रहा है। ये देखो, वेजिटेबल ये रहा, वीट का पोर्शन ये रहा, इसमें भी कोई रिलेशन नहीं है, तो आपका तीसरा भी गलत हो गया। तो आंसर क्या मार्क करेंगे? नन फॉलोज, कोई भी अनुसरण नहीं करता। अब क्वेश्चन की हैंडलिंग जो है ऑप्शन का रेफरेंस लेके भी की जा सकती थी। लेट अस सपोज हमने तीसरा कंक्लूजन अभी नहीं देखा था, मान लो ये वाली बात, तीसरा कंक्लूजन नहीं देखा, हमने दो कंक्लूजन के आंसर मार्क कर दिए कि पहला भी गलत है दूसरा भी गलत है, दोनों ही अनुसरण नहीं करते। तो आपका देखिए both second and third follow, option wrong, क्योंकि दूसरा तो फॉलो कर ही नहीं रहा। ऑल फॉलो बनेगा नहीं क्योंकि दो तो पहले गलत है, पहला और दूसरा फॉलो करते हैं बिल्कुल भी नहीं, वो तो दोनों गलत हैं। तो तीसरा कंक्लूजन देखे बिना आप ऑप्शन ए को चूज कर सकते थे, अगर आपकी हैबिट है पैरेलली ऑप्शन को कंसीडर करने की। ओके, तो आपको सारी चीजें डिटेल में करने की नीड नहीं होती है। नेक्स्ट।
चलिए नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, कहता है नो मैंगो इज एप्पल, कोई भी हिस्सा मैंगो का जो है वो एप्पल नहीं है। नेगेटिव स्टेटमेंट्स है सारी की सारी। नो एप्पल इज गावा, कोई भी हिस्सा एप्पल का जो है वो गावा नहीं है। And no guava is banana, कोई भी हिस्सा गावा का बनाना नहीं है। मैंगो एप्पल नहीं है, एप्पल भी मैंगो नहीं है, एप्पल गावा नहीं है तो गावा भी एप्पल नहीं है, गावा बनानास नहीं है तो बनानास भी गावा नहीं है। ठीक है, चलिए नो मैंगो इज बनाना, तो हमें नो देखो किस किस में पूछा गया, मैंगो और बनाना के बीच में, तो मैंगो और बनाना के बीच में क्या दिखना चाहिए, क्रॉस। क्या आपको मैंगो और बनानास के बीच में कोई नेगेटिव रिलेशन विजिबल हुआ यहां पर? हम तो मैंगोज और बनानास के रिलेशन को लेकर डाउट में चल रहे हैं, तो पहला निष्कर्ष हो गया गलत। अब यहां पर देखिए सारी स्टेटमेंट्स किसमें है, नो वाली, नेगेटिव स्टेटमेंट्स हैं। तो जब भी आपके पास नेगेटिव स्टेटमेंट्स का सेट अवेलेबल हो, उसमें कोई भी पॉजिटिव कंक्लूजन पूछ लो, वो कभी भी ट्रू नहीं होता श्योरिटी में, चेक करने की नीड ही नहीं है। कुछ मैंगोज बनानाज हैं तो उसके लिए मैंगोज का कुछ पोर्शन बनानास के अंदर विजिबल होना चाहिए था। जब है ही हमारे पास नेगेटिव स्टेटमेंट्स का कॉम्बिनेशन, तो नेगेटिव स्टेटमेंट्स के सेट में कभी भी पॉजिटिव कंक्लूजन गलत नहीं हो, सही नहीं होता, वो हमेशा गलत होगा श्योरिटी में। ये रिवर्स में भी ट्रू होता है। अगर सपोज सारी स्टेटमेंट्स आपको पॉजिटिव होती, ऑल और सम वाली, और कंक्लूजन पूछ जाता नेगेटिव में नो वाला, तो वो भी गलत है। अगर पॉजिटिव स्टेटमेंट्स के सेट में नेगेटिव कंक्लूजन कोई भी ट्रू नहीं होता, तो नेगेटिव स्टेटमेंट के सेट में भी पॉजिटिव कंक्लूजन कभी भी ट्रू नहीं माना जाता श्योरिटी के अंदर। ठीक है, चलिए तो यहां पर आपके दोनों के दोनों गलत हो गए। अब यहां पर आप नाइदर नोर पे अप्रोच मत करिएगा स्टार्टिंग में, ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है। अब मेरे पास दोनों निष्कर्ष गलत है, मेरे पास एक नेगेटिव कंक्लूजन है, कौन सा, नो, कहता नो मैंगो इज बनाना, कोई भी हिस्सा मैंगो का बनाना नहीं है, ये तो गलत हो गया, रिलेशन ही नहीं अवेलेबल था। तो यहां से आपको क्या क्रॉस चेक करना है, कहीं ये आइदर और का पेयर तो नहीं मेंटेन कर रहे। कैसे चेक करेंगे, मैंने देखा नो वाला कंक्लूजन गलत हो गया, ठीक है, फिर मैंने देखा कि इसका सब्जेक्ट प्रेडिकेट दूसरे कंक्लूजन के सब्जेक्ट प्रेडिकेट के साथ मैच कर रहा था और वो भी गलत है, और सम और नो क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बना रहे हैं, मतलब एक कंक्लूजन पॉजिटिव गिवन है, दूसरा नेगेटिव। तो जब भी इस तरह की कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो तो हमेशा आपका कौन सा यहां पर पेयर क्रिएट होगा, आइदर और का। कि मैं दोनों की दोनों चीजों को गलत नहीं मान सकता हूं अगर वो दोनों एक ही स्टेटमेंट का पार्ट है तो। कि कोई भी मैंगो बनाना नहीं है वो भी गलत है, या कुछ मैंगोज बनाना है वो भी गलत हो गया, तो कोई ना कोई तो रिलेशन हमें कंसीडर करना ही पड़ेगा।
इसलिए हमारा या तो पहला निष्कर्ष सही होगा या तो दूसरा, हम दोनों को एक साथ गलत नहीं मान सकते। तो आइदर और के ऊपर हमें कैसे अप्रोच करना है, मैंने उसका हिंट अभी बता दिया है कि जब भी आपके पास कोई भी नेगेटिव कंक्लूजन आया, नेगेटिव कंक्लूजन कौन कौन से होते हैं, एक तो सम नोट होता है और दूसरा हमारे पास कौन सा होता है, नो वाला नेगेटिव कंक्लूजन। अगर कोई भी नेगेटिव कंक्लूजन आया इन दोनों में से और वो नेगेटिव कंक्लूजन गलत भी है तो ही चेक करना है वो आइदर और में आएगा या नहीं। कैसे? किसी दूसरे कंक्लूजन का सब्जेक्ट प्रेडिकेट जो उस नेगेटिव कंक्लूजन के साथ मैच कर रहा हो और वो भी गलत हो, तो ही आप कॉम्प्लीमेंट्री पेयर देख के आइदर और का पेयर क्रिएट कर सकते हो। और कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कौन कौन से होते हैं जो आइदर और का पेयर बनाते हैं? एक तो आपका कॉम्प्लीमेंट्री पेयर जो कंसीडर किया जाता है आइदर और की कंडीशन के लिए, वो होता है एक ऑल और सम नोट का, और दूसरा होता है आपका सम और नो का। ये दो पेयर्स ही हैं जो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर में आते हैं, मतलब आइदर और का पेयर क्रिएट करते हैं। सम का सम नोट के साथ, ऑल का नो के साथ आइदर और का पेयर अवेलेबल नहीं होता, क्योंकि आइदर और की कंडीशन है, एक केस आपका पर्टिकुलर फॉर्म में होना चाहिए, दूसरा एफर्मेटिव फॉर्म में होना चाहिए। ये देखो, ये पर्टिकुलर है, ये एफर्मेटिव है। एक चीज फुल्ली डिफाइंड होनी चाहिए, एक चीज पार्शियली डिफाइंड होनी चाहिए, तो ही वो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कंसीडर होंगे आइदर और का पेयर मेंटेन करने के लिए। ओके, चलो, तो ये वाले पॉइंट्स थे, ध्यान में रखिएगा। आगे क्वेश्चंस और भी आ सकते हैं आइदर और को लेके, जैसे ये देखो आइदर और वाला आया ना, बट चेक करेंगे पहले क्वेश्चन को देखते हुए। पहला देखो क्या कहता है, ऑल पेन्स आर न्यूज़पेपर्स, सभी के सभी पेन्स जो हैं वो न्यूज़पेपर का हिस्सा है। सम न्यूज़पेपर्स आर नॉवेल्स, कुछ न्यूज़पेपर ऐसी हैं जो नॉवेल्स हैं, ये न्यूज़पेपर है और ये नॉवेल्स है, और कोई भी नॉवल जो है वो बुक नहीं है। ठीक है, चलो निष्कर्ष पे आते हैं जल्दी से। कहता है सम बुक्स आर पेन्स, तो आपको कुछ हिस्सा बुक्स का किसके अंदर अवेलेबल होना चाहिए, पेन्स के अंदर। बुक्स ये रहा, पेन्स ये रहा, क्या कोई कॉमन कनेक्शन है दोनों के बीच में? नहीं विजिबल, तो ये गलत हो गया। दूसरा, सम नॉवेल्स आर पेन्स, कुछ हिस्सा नॉवेल्स का पेन्स के अंदर दिखाई दिया, देखो ये नॉवेल्स का पार्ट है पूरा, ये पेन्स का पार्ट है, कोई कॉमन पोर्शन शेयर नहीं कर रहे, तो इसलिए ये वाला निष्कर्ष भी गलत हो गया। तीसरा कहता है no book is a pen, तो उसके लिए आपको बुक और पेन के बीच में क्या देखना चाहिए, क्रॉस का रिलेशन, क्या नेगेटिव रिलेशन गिवन है, देखो बुक और पेन के बीच में नहीं विजिबल, तो ये भी गलत। अब ध्यान से देखिए, ये मेरे पास आया नेगेटिव कंक्लूजन और ये गलत है, चेक करो, इसका सब्जेक्ट प्रेडिकेट इस वाले के साथ मैच कर रहा है और वो भी गलत था, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन गए। सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम है, दोनों फॉल्स हैं, एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव है, और सम और नो के अंदर आइदर और बन सकता है, तो इसलिए आंसर क्या रहेगा, आइदर वन और थ्री फॉलोज, या तो पहला या तो तीसरा अनुसरण करता है। तो जब भी नेगेटिव कंक्लूजन गलत हो तो ही चेक करना है आइदर और बनेगा या नहीं। अदरवाइज अगर बाय चांस आप भूल भी जाते हो आइदर और का पेयर बनाना, तो एक बार ऑप्शंस गो थ्रू कर लेना, देख लेना कहीं ऑप्शन में आइदर और वाला ऑप्शन तो नहीं एग्जिस्ट कर रहा। जैसे पिछले क्वेश्चन में आइदर और घूम रहा था तो इंस्टेंटली स्ट्राइक करेगा कि हाँ एक बार आइदर और भी देख लेते हैं। इधर भी आइदर और वाला पेयर था, ऑप्शन एग्जिस्ट कर रहा था, तो एक बार चेक कर लेते हैं कि आइदर और तो नहीं बन रहा। अगर आइदर और का पेयर वाला कोई भी ऑप्शन नहीं बन रहा, आपका ऑप्शन के अंदर है ही नहीं, फिर आपको आइदर और पे फोकस नहीं करना। अगर आप भूल जाते हो आइदर और बनाना, उसकी कंडीशन बताई है मैंने, ओके। बाकी वैसे तो अटेंटिव होके एग्जाम अटेम्प्ट करना, आपको पता लगना चाहिए आइदर और बन रहा है या नहीं, इतनी सफिशिएंट प्रैक्टिस होनी चाहिए आपकी। अगला देखिए, ऑल फ्लावर्स आर ट्रीज, पहली स्टेटमेंट कि सभी हिस्सा फ्लावर्स का क्या बन के बैठे हैं, ट्रीज बन के बैठे हैं, और सभी ब्रांचेस जो हैं वो लीव्स का पार्ट है। लीव्स डिफाइंड नहीं है, ब्रांचेस डिफाइंड नहीं है, तो इसको साइड पे रखो। तीसरा कहता है नो फ्लावर्स आर लीव्स, कोई भी हिस्सा फ्लावर का जो है वो लीव्स नहीं है और सभी ब्रांचेस जो हैं वो लीव्स का पार्ट है, ओके। जो पैरामीटर इंक्लूड कर लो, कंसीडर कर लो, उसी से रिलेटेड स्टेटमेंट उठा लो अगली, ठीक है। तो वेन डायग्राम प्रॉपर बनना चाहिए, जिस एक पैरामीटर का रिलेशन किसी दूसरे के साथ गिवन है पहले उसे प्रॉपरली डिफाइन कर लो, आराम से तसल्ली करनी चाहिए। पहला निष्कर्ष कहता है नो ब्रांचेज आर फ्लावर्स, तो उसके लिए देखिए नो पूछा गया, किस किस में पूछा गया, ब्रांचेज और फ्लावर्स में, तो ब्रांचेज और फ्लावर्स में क्या दिखना चाहिए, क्रॉस। चेक करो ब्रांचेज और फ्लावर्स के बीच में क्रॉस आया, जी बिल्कुल आया, ट्रू। कैसे आया, क्योंकि हमें गिवन था कोई भी फ्लावर जो है वो लीव्स नहीं है। अगर फ्लावर्स लीव्स नहीं है तो लीव्स भी फ्लावर्स नहीं है। अगर कोई भी हिस्सा लीव्स का फ्लावर्स नहीं है तो जो पोर्शन ब्रांचेस का लीव्स बन के बैठे थे वो भी फ्लावर्स नहीं है। तो कितनी ब्रांचेस, सारी की सारी, सारे ब्रांचेस जो हैं वो किसका पार्ट है। सॉरी गाइस मेरा रिमोट गिर गया यहाँ पर, एक सेकंड देखिए, रुकिएगा, जस्ट अ सेकंड।
चलो हाँ, हम कहां पर डिस्कस कर रहे थे कि सारी के सारे ब्रांचेस जो हैं वो किसका पार्ट थी, लीव्स का। अगर सारी ब्रांचेस लीव्स बन के बैठी हैं और सारे लीव्स जो है वो फ्लावर्स का पार्ट नहीं है, तो ये ब्रांचेस भी फ्लावर्स का पार्ट नहीं है, इसलिए हमारे पास पहला निष्कर्ष जो है वो बिल्कुल सही था। दूसरा कहता है, कहता है नो ट्री आर लीव्स, तो इसलिए नो देखो किसमें पूछा गया, ट्री और लीव्स के बीच में, तो इसमें क्या दिखना चाहिए, क्रॉस दिखना चाहिए। तो देखो क्या ट्री और लीव्स में डायरेक्ट क्रॉस विजिबल हुआ? हमें इस वाले पोर्शन का कोई रिलेशन नहीं गिवन लीव्स के साथ, तो इसलिए ये वाला क्या हो गया, गलत। अगर इसके बजाय हमें गिवन होता some trees are not leaves, कि कुछ हिस्सा ट्रीज का लीव्स नहीं है, तो ये निष्कर्ष सही होता। कौन सा हिस्सा ट्रीज का, ये वाला जो फ्लावर के अंदर आ रहा है, ये वाला, ये पोर्शन ट्रीज का ऐसा है जो लीव्स नहीं है। हमें इस वाले पोर्शन का तो ट्रीज का लीव्स के साथ कनेक्शन नहीं गिवन, इसलिए कोई भी पोर्शन ट्रीज का लीव्स नहीं है, हम इसको लेके डाउट में चलेंगे, इसलिए इस कंक्लूजन को हमने गलत मार्क किया। ओके, तो यहां पर आंसर क्या मार्क होगा आपका, ओनली फर्स्ट फॉलो, केवल और केवल पहला अनुसरण करता है। Next, no dean is a teacher, कोई भी हिस्सा डीन का ऐसा है जो टीचर नहीं है। ऑल टीचर्स आर प्रोफेसर्स, सारे टीचर्स जो हैं वो प्रोफेसर्स का पार्ट है और कोई भी प्रोफेसर जो है वो लेक्चरर नहीं है। No professor is a lecturer. अब देखो पूरे का पूरा पोर्शन टीचर प्रोफेसर बन के बैठा है, अगर प्रोफेसर लेक्चरर नहीं है तो टीचर्स भी लेक्चरर्स नहीं है। पहला निष्कर्ष, सम डीन्स आर लेक्चरर्स, कुछ पोर्शन डीन्स का लेक्चरर के अंदर एग्जिस्ट किया, देखो विजिबल नहीं है कॉमन पोर्शन, तो पहला गलत हो गया। दूसरा कहता है सम टीचर्स आर लेक्चरर्स, कुछ हिस्सा टीचर्स का लेक्चरर्स होना चाहिए, क्या कॉमन पोर्शन शेयर किया है इन्होंने आपस में, ये भी विजिबल नहीं है तो ये भी गलत हो गया। Answer would be neither nor. Clear? चलो, ना पहला अनुसरण करता है ना तो दूसरा। अगला, ऑल वैलीज आर माउंटेन्स, सारे का सारा पोर्शन वैलीज का क्या है, माउंटेन्स बन के बैठे हैं। कोई भी सी जो है वो माउंटेन नहीं है, no sea is a mountain, कोई भी हिस्सा सी का माउंटेन नहीं है। And some plains are seas, कुछ हिस्सा प्लेन्स का ऐसा है जो सीज का पार्ट है। निष्कर्ष देखिए क्या कहते हैं। पहला, सम वैलीज आर प्लेन्स, क्या कुछ हिस्सा वैलीज का प्लेन्स है? ये देखो कुछ हिस्सा वैलीज का प्लेन्स के अंदर दिखा नहीं, विजिबल, गलत करो फिर। नो पूछा गया प्लेन और माउंटेन में, तो प्लेन और माउंटेन में क्रॉस दिखना चाहिए, विजिबल है, गलत करो।
देखो कोई भी प्लेन जो है वो माउंटेन नहीं है, कहाँ विजिबल है? अगर इसके बजाय आता some plain are not mountain, कि कुछ हिस्सा प्लेन का माउंटेन नहीं है, वो सही हो जाता। कौन सा प्लेन? ये वाला पोर्शन प्लेन का माउंटेन नहीं है, विजिबल होता तो उसको ट्रू मान लेते हैं। बट ये तो फुल्ली पोर्शन की बात कर रहा है, इसलिए ये गलत, क्योंकि इस वाले का कनेक्शन नहीं गिवन हमें, इस वाले प्लेन का माउंटेन के साथ कोई भी रिलेशन नहीं गिवन, डाउटफुल केस था तो इसको हमने गलत मान लिया। कोई भी सी वैली नहीं है तो उसके लिए सी और वैली के बीच में क्रॉस विजिबल हो रहा है, देखो, क्योंकि अगर सी माउंटेन नहीं है तो माउंटेन भी सीज नहीं है, माउंटेन सीज नहीं है तो पूरे का पोर्शन वैली का वो भी तो माउंटेन बन के बैठा था, वो भी सीज नहीं है। तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ तीसरा निष्कर्ष अनुसरण करता है। बात वहीं पर आ जाती है, अगर हमने पहले दो मार्क कर लिए, मैं कॉन्फिडेंट हूं कि पहले दो से तो कंक्लूजन गलत है, तो फर्स्ट और सेकंड से रिलेटेड ऑप्शन सारे एलिमिनेट कर दो। ये देखो ये सारे एलिमिनेट हो रहे हैं, बचा क्या? ओनली थर्ड फॉलो, इसके अलावा कोई ऑल्टरनेट ही नहीं है हमारे पास। ओके, तो इस तरह से आप स्मार्टली भी प्ले कर सकते हो अगर आप ऑप्शंस को पैरेलली कंसीडर करके चलते हो तो। ठीक है, चलो अगला नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, सम स्टूडेंट्स आर लिसनर्स, कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स का ऐसा है जो लिसनर्स बन के बैठे हैं। सम लिसनर्स आर ऑब्जर्वर्स, कुछ हिस्सा लिसनर्स का ऐसा है जो ऑब्जर्वर बन के बैठे हैं। अब देखो क्या आया टर्म, मैनी। मैनी का मतलब मैंने क्या बताया था, पर्टिकुलर पॉजिटिव में काउंट होता है, इसका मतलब क्या होता है, सम। फुल्ली डिफाइंड तो नहीं है, कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो ऑब्जर्वर नहीं है, some students are not observers. तो इस पैरामीटर को किस तरह से बनाना है, ध्यान से इस चीज को हम ऐसे भी कंसीडर कर सकते हैं कि कुछ हिस्सा स्टूडेंट का ऐसा है जो ऑब्जर्वर नहीं है, लाइक this, या इसको अलग से ड्रॉ करने की नीड पड़े तो भी कोई इशू नहीं है। कहने का मतलब अगर आपका कोई पैरामीटर रिपीट होता है, अगर उसे दो बार बनाने की नीड पड़े ना, बना डालो, कोई इशू वाली बात नहीं है। Some student are not observer, आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। ठीक है, बस ध्यान रखिएगा ये भी पोर्शन स्टूडेंट है, ये वाला पोर्शन भी स्टूडेंट का ही है। पहला निष्कर्ष, सम स्टूडेंट्स आर लिसनर्स, क्या कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स का लिसनर्स है? गलत। क्यों किया भाई इसे गलत? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफी स्टूडेंट्स का डाउट भी रहता है। रीस्टेटमेंट्स हैं, रीस्टेटमेंट्स ही बोलते हैं सारे। अगर आपको स्टेटमेंट में दिया गया है सम स्टूडेंट्स आर लिसनर्स और कंक्लूजन में फिर पूछ लिया गया सम स्टूडेंट्स आर लिसनर्स, क्या आपने यहां से कुछ निष्कर्ष निकाला, कुछ कंक्लूड किया? वो डाटा तो ऑलरेडी हमें गिवन है, यहां से क्या कंक्लूड होके आ रहा है? तो जब भी इस तरह की रीस्टेटमेंट्स आए, चाहे श्योरिटी में पूछी जाए चाहे पॉसिबिलिटी में, वो हमेशा गलत होती हैं।
सेम एज इट इज चीज को पूछ रहे हो, वो तो ऑलरेडी गिवन कर चुका है एग्जामिनर। दूसरा, some observers are not students, कुछ हिस्सा ऑब्जर्वर का स्टूडेंट नहीं है, तो ये क्या होगा? गलत, फॉल्स कंक्लूजन। रीजन हमें दिया गया है कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो ऑब्जर्वर नहीं है। अब कौन सा पोर्शन ऐसा है ऑब्जर्वर का जो स्टूडेंट नहीं है, इसकी हमें क्लियरिटी नहीं होती है। और मोर ओवर जब भी मेरे पास स्टेटमेंट सम नोट में गिवन हो, क्योंकि ये देखो सम नोट गिवन था, some students are not observer, यही गिवन था ना, तो जब मेरे पास स्टेटमेंट सम नोट आ जाए, जिन दो पैरामीटर्स में होगा वो सम नोट, उनमें कोई भी कंक्लूजन सही नहीं होता श्योरिटी में। रटना है तो ऐसे रट सकते हो, बट एक्चुअल लॉजिक क्या है, हमें गिवन हो गया कि कुछ हिस्सा स्टूडेंट का जो है वो ऑब्जर्वर नहीं है। हम कैसे मान ले कि कौन सा पोर्शन ऑब्जर्वर का ऐसा है जो स्टूडेंट नहीं है, वो एक डाउटफुल केस क्रिएट हो जाता है। तो इसलिए वो क्या होता है, हमेशा एज अ फॉल्स कंक्लूजन ही मार्क करते हो आप उसे। तीसरा, सम ऑब्जर्वर्स आर लिसनर्स, ये देखो कुछ हिस्सा ऑब्जर्वर का लिसनर बन रहा है, हमें गिवन था कुछ लिसनर ऑब्जर्वर है, तो यही पोर्शन ऑब्जर्वर का लिसनर के बीच में ही है। अब मैंने देखो मार्क मार्क कर लिया पहला और दूसरा गलत है, तो आंसर क्या मार्क करोगे, ओनली थर्ड फॉलो। ये हो नहीं सकता क्योंकि पहला तो गलत है, ये हो नहीं सकता पहला गलत है, ये हो नहीं सकता दूसरा भी गलत है, बचेगा कौन, तीसरे वाला ही बचेगा ऑप्शन। ठीक है, चलो चीजें अगर क्लियर हो रही हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा मुझे। ऑल प्लेन्स आर माउंटेन्स, ये रिपीट हुआ है क्या, चेक करें एक बार, ये वाला रिपीट हो गया, हम्म ये रिपीट हो गया, इसका ओनली थर्ड फॉलो आएगा। ये वैसे रिपीट क्यों हुआ? अच्छा, एग्जाम में ही क्वेश्चन रिपीट हो गया था ये ये शिफ्ट थ्री का है और ये शिफ्ट टू का है। ऐसा बहुत बार हो रहा है गाइज, पिछले साल मैंने काफ़ी एग्जाम्स जज किए हैं, जैसे इस साल का भी CHSL पिछले साल में था, ध्यान में नहीं आ रहा, काउंटिंग ऑफ फिगर का क्वेश्चन था, शायद इस साल का ही है। जो काउंटिंग ऑफ फिगर का क्वेश्चन एक शिफ्ट में आया ना, वो आगे चार पांच शिफ्ट छोड़ के फिर से रिपीट हो रखा है। तो इस बार क्वेश्चंस जो हैं वो शिफ्ट टू शिफ्ट रिपीट भी हो रहे हैं, same as it is figures. ठीक है, तो ये भी सेम लेवल का क्वेश्चन ही है, चाहे तो मार्क देख सकते हैं यहाँ पर ऑल प्लेन्स आर माउंटेन्स, ये भी ऑल नहीं, गलत है भाई, ये अलग अलग है, ये ऑल वैलीज माउंटेन्स है, इधर ऑल प्लेन्स माउंटेन्स है, बट क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वो सच्चाई है। ऑल प्लेन्स आर माउंटेन्स, सभी प्लेन्स जो हैं वो माउंटेन्स का पार्ट है। उसके बाद कोई भी सी माउंटेन नहीं है। नेक्स्ट है सम वैलीज आर सीज, कुछ हिस्सा वैलीज का सीज बन के बैठे हैं। निष्कर्ष, सम वैलीज आर प्लेन्स, क्या कुछ हिस्सा वैलीज का प्लेन्स के अंदर दिखा, विजिबल नहीं है तो गलत।
कोई भी वैली माउंटेन नहीं है, तो वैली और माउंटेन में देखो क्रॉस दिखा, गलत। कोई भी सी प्लेन नहीं है, कोई भी सी प्लेन नहीं है, बिल्कुल ठीक है। केवल और केवल तीसरा निष्कर्ष अनुसरण करता है, ठीक है। चलो अगले में आइए। सम एलिफेंट्स आर फिशेज, कुछ हिस्सा एलिफेंट्स का फिशेज बन के बैठे हैं। कोई भी फिश जो है वो टाइगर नहीं है, no fish is a tiger, all deers are tigers. इसको थोड़ा बड़ा बना के कर देता हूं मैं। कोई भी फिश टाइगर्स नहीं है और ऑल डियर्स आर टाइगर्स, सभी डियर्स जो हैं वो टाइगर का पार्ट बन के बैठे हैं। पहला निष्कर्ष, सम एलिफेंट्स आर डियर्स, क्या कुछ हिस्सा एलिफेंट का डियर के अंदर विजिबल हुआ आपको? नहीं विजिबल, तो फॉल्स। कोई भी एलिफेंट टाइगर नहीं है, तो एलिफेंट और टाइगर के बीच में डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन दिखना चाहिए, नहीं विजिबल, तो ये भी फॉल्स हो गया, ठीक है। उसके बाद no deer is a fish, तो उसके लिए डियर और फिश में क्रॉस दिखना चाहिए, नेगेटिव रिलेशन विजिबल हो रहा है देखो, क्योंकि फिश टाइगर नहीं है तो टाइगर भी फिश नहीं है, और मोर ओवर सारे के सारे डियर भी तो टाइगर का ही पार्ट है, वो भी फिश नहीं है, ठीक है। तो तीसरा निष्कर्ष आपका बिल्कुल सही है। ओके, चलो तो इसके लिए आंसर क्या मार्क करेंगे हम? ओनली थर्ड फॉलोज, केवल तीसरा निष्कर्ष अनुसरण करता है। Next, all buildings are towers, सारी की सारी बिल्डिंग्स जो हैं वो टावर्स का हिस्सा है। No tower is a shop, कोई भी टावर्स जो है वो शॉप नहीं है। और सम शॉप्स आर ऑफिसेज। अब देखो मैंने क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट वाले उठाए हैं। बेसिकली आपको एग्जाम में प्रॉब्लम कौन से कंक्लूजन क्रिएट करते हैं जब आपके पास स्टेटमेंट नेगेटिव में हो, नेगेटिव रिलेशन वाले कंक्लूजन कौन कौन से, नो और सम नॉट वाले, ये ज़्यादा दिक्कत देते हैं, इसलिए मैंने ज़्यादातर उन्हीं क्वेश्चंस को ही उठाया है। ईजी वाले बेसिक लेवल वाले क्वेश्चंस तो हर कोई कर लेगा, अगर आप एक बार भी गो थ्रू कर चुके हैं ना पूरे का पूरा टॉपिक तो वो भी आपसे हो जाएंगे। मेन प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले ये वाले स्टेटमेंट्स होती हैं और यही कंक्लूजन भी होते हैं, तो इनको ओवरकम करना है हमें। पहला कहता है सम ऑफिसेज आर टावर्स, क्या कुछ हिस्सा ऑफिसेज का टावर्स के अंदर आया? नहीं विजिबल, गलत। No building is a shop, कोई भी हिस्सा बिल्डिंग का शॉप नहीं है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि बिल्डिंग अल्टीमेटली किसका पार्ट है? टावर्स का ही तो पार्ट है। उत्तर ओनली सेकंड फॉलो, ठीक है। चलो अगला, ऑल कीज आर लॉक्स, सारे के सारे कीज जो हैं वो किसका पार्ट है? लॉक्स का। कोई भी डोर जो है वो लॉक नहीं है। दो ही स्टेटमेंट के ऊपर बेस्ड था क्वेश्चन। तो पहला निष्कर्ष कहता सम लॉक्स आर डोर्स, क्या कुछ हिस्सा लॉक्स का डोर्स के अंदर दिखा आपको? ये तो नेगेटिव रिलेशन बना रहे हैं, नेगेटिव रिलेशन है, पॉजिटिव कंक्लूजन कहां से ट्रू हो गया इन दोनों में? सम लॉक्स आर कीज, क्या कुछ हिस्सा लॉक्स का कीज बन के बैठे हैं? जी बिल्कुल है। जब सारे कीज ही लॉक्स बन के बैठे हैं तो लॉक्स का कुछ पोर्शन किसने कंज्यूम किया हुआ है? कीज ने, ठीक है, कुछ हिस्सा सम, तो दूसरा आपका बिल्कुल सही हुआ।
No key is a door, कोई भी हिस्सा की का डोर नहीं है, ये भी बिल्कुल सही हुआ, क्योंकि डोर लॉक्स नहीं है तो लॉक भी डोर नहीं है, लॉक डोर नहीं है तो कीज भी तो लॉक्स का ही पार्ट है, तो वो भी डोर नहीं है। दूसरा और तीसरा सी ऑप्शन। ओके, ऑप्शन देखो केयरफुली चूज करना, अगर आपने ऑप्शन गलत उठा लिया ना, हो गई फिर कहानी खत्म। All elephants are fishes, all elephants are fishes, कोई भी फिश जो है वो टाइगर नहीं है। सभी deer, some deer are elephant है इधर। अब पिछले क्वेश्चन की तरह ये रिपीट नहीं हुआ, वहां पर सारे डियर्स जो थे वो टाइगर्स थे, बट यहां पर क्या है, कुछ डियर एलिफेंट है। क्वेश्चन बदल गया, पिछले से पिछला क्वेश्चन किया ना अभी हमने। पहला, सम फिशेज आर डियर्स, क्या कुछ हिस्सा फिशेज का डियर्स हैं? जी बिल्कुल है, ये देखो जो एलिफेंट का पार्ट थे, क्योंकि सारे एलिफेंट ही क्या बन के बैठे हैं, फिशेज। एलिफेंट सारे फिशेज हैं, तो कुछ जो पोर्शन डियर का एलिफेंट बन के बैठे थे वो भी तो फिशेज का ही पार्ट है, कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे हैं। No elephant is a deer, तो एलिफेंट और डियर में डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन होना चाहिए, नेगेटिव रिलेशन, बट कुछ एलिफेंट तो डियर बन के बैठे हैं, नो वाला कहां से सही हो गया यहाँ पर। सम टाइगर्स आर फिशेज, क्या कुछ हिस्सा टाइगर का फिशेज के अंदर आया? गलत, ओनली वन फॉलोज, केवल पहला निष्कर्ष अनुसरण करता है। ठीक है, चलो। ऑल होटल्स आर ट्रक्स, सभी पोर्शन होटल्स का ट्रक्स बन के बैठे हैं। उसके बाद सम ट्रक्स आर रिक्शाज, कुछ हिस्सा ट्रक्स का रिक्शाज का पार्ट है। ऑल रिक्शा आर ट्रैम्स, सारे के सारे रिक्शाज ट्रैम्स हैं। और सम ट्रैम्स आर क्लाउड्स, कुछ हिस्सा ट्रैम्स का क्लाउड्स बन के बैठे हैं। ठीक है, चार स्टेटमेंट्स के ऊपर बेस्ड है। आया हुआ क्वेश्चन है, मैं अपने एंड से नहीं दे रहा हूँ, डीडीए के एग्जाम में आया था। पहला, सम ट्रैम्स आर ट्रक्स, क्या कुछ हिस्सा ट्रैम्स का ट्रक्स है? ये देखो, ये ट्रैम्स है और ये ट्रक्स है, ठीक है, टी यू डाल देता हूँ, ट्रक्स। क्या कुछ हिस्सा ट्रैम्स का ट्रक्स है? जी बिल्कुल है, ये देखो कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे हैं, ये पूरा एरिया ट्रैम्स का है, ये पूरा एरिया ट्रक्स का है, ठीक है, कॉमन पोर्शन शेयर कर रहे थे। दूसरा, सम ट्रैम्स आर होटल्स, क्या कुछ हिस्सा ट्रैम्स का होटल्स है? ये देखो, ये होटल है, ये सारा पोर्शन ट्रैम्स का है, क्या कोई कॉमन कनेक्टिविटी है दोनों के बीच में? नहीं है, तो फॉल्स हो गया। तीसरा, सम क्लाउड्स आर रिक्शास, क्या कुछ हिस्सा क्लाउड्स का रिक्शास के अंदर दिखाई दे रहा है? ये देखो, ये रिक्शा है पूरा पोर्शन, ये क्लाउड्स का है, कॉमन शेयरिंग है ही नहीं दोनों के बीच में, ठीक है, कि थोड़ा बहुत हिस्सा आपस में एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हो, तो ये भी गलत हो गया। Answer would be only one follows. अगला, सम ब्रेड आर बटर्स, कुछ हिस्सा ब्रेड का बटर्स है।
कोई भी बटर जो है वो बिस्किट नहीं है, ठीक है, ये बटर है और ये बिस्किट है। निष्कर्ष देखिए पहला, no biscuit is a bread, कोई भी हिस्सा बिस्किट का ब्रेड नहीं है, तो बिस्किट और ब्रेड में डायरेक्ट क्रॉस दिखना चाहिए था, नेगेटिव रिलेशन विजिबल नहीं है तो गलत। कोई भी बिस्किट बटर नहीं है, ये तो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि बटर बिस्किट नहीं है तो बिस्किट भी बटर नहीं है। Some butter are not biscuit, कुछ हिस्सा बटर का बिस्किट नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। अब ये कैसे सही है भाई? जब कोई भी हिस्सा बटर का बिस्किट है ही नहीं तो सम भी तो ऑल का पार्ट हुआ। हमें क्या गिवन था कि कोई भी हिस्सा बटर का बिस्किट नहीं है, गिवन था स्टेटमेंट के अंदर। कोई भी पोर्शन मतलब फुल्ली पोर्शन जो है इसके साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा है। अगर मैं यहां से आपको बोलूं कि कुछ हिस्सा बटर का बिस्किट नहीं है, क्या मैंने गलत बोला? नहीं है ना। जब फुल्ली पोर्शन ही बटर का बिस्किट नहीं है तो सम भी तो ऑल का पार्ट हुआ, इसलिए आपका दूसरा और तीसरा दोनों अनुसरण करते हैं, ठीक है। चलो अगला, नो आर इज एस, कोई भी हिस्सा आर का एस नहीं है और कुछ एस जो है वो टी बन के बैठे हैं। निष्कर्ष देखो पहला क्या कहता है, some T are not R, कुछ हिस्सा टी का आर नहीं है, जी बिल्कुल ठीक है। कैसे? सम नोट, कुछ नहीं है, ध्यान से समझो, अगर कोई भी हिस्सा आर का एस नहीं है तो एस भी आर नहीं है, रिवर्स ट्रू होता है। अगर कोई भी हिस्सा एस का आर है ही नहीं तो जो पोर्शन टी का एस के अंदर आ रहा था वो भी आर नहीं है। तो एस के अंदर कौन आ रहे थे? कुछ टी आ रहे थे, तो जो पोर्शन टी का एस के अंदर अवेलेबल है वो आर का पार्ट नहीं है। Some S are not R, कुछ हिस्सा एस का आर नहीं है, अभी तो डिस्कस किया, जब कोई भी हिस्सा एस का आर है ही नहीं तो सम भी तो ऑल का पार्ट हुआ। जब फुल्ली पोर्शन ही नेगेटिव रिलेशन बना रहा है तो हाफ भी होगा ही होगा। चलो उसके बाद देखिए क्या कि मैंने ऑल टी आर आर, क्या सभी टी आर के अंदर आए? गलत, पहला और दूसरा, बोथ वन एंड टू फॉलोज, ठीक है जी। चलो next, all jasmine are flowers, सारा का सारा पोर्शन जैस्मिन क्या बन के बैठे हैं? फ्लावर्स बन के बैठे हैं। No flower is a plant, कोई भी हिस्सा फ्लावर का प्लांट नहीं है। और सम प्लांट्स आर हर्ब्स, कुछ हिस्सा प्लांट का हर्ब्स है। इस क्वेश्चन को थोड़ा केयरफुली देखना। सम जैस्मिन आर हर्ब्स, क्या कुछ हिस्सा जैस्मिन का हर्ब्स के अंदर विजिबल हुआ? नहीं विजिबल तो गलत। No flower is a herb, कोई भी हिस्सा फ्लावर का हर्ब नहीं है, क्या ये विजिबल हुआ? डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन नहीं विजिबल हुआ तो ये भी गलत। No jasmine is a flower, कोई भी हिस्सा जैस्मिन का फ्लावर नहीं है, बट यहां तो सारे जैस्मिन फ्लावर बन के बैठे हैं, ये भी गलत हुआ। Answer would be either one और टू।
अब यहां पर नन फॉलो तो है ही नहीं कि कोई भी अनुसरण नहीं करता। अब उसे ही ढूंढने बैठोगे ना कि नन फॉलोज, कोई अनुसरण करता ही नहीं है, बट आपको नन फॉलोज अवेलेबल ही नहीं है, तो आपको क्या दिखा भाई, आइदर और दिख रहा है। ये आइदर और कहां से हो गया और किस किस में आइदर और हो गया, पहले और दूसरे में हो गया। चेक करो, पहले और दूसरे में जैस्मिन हर्ब्स, ये फ्लावर और हर्ब, सब्जेक्ट प्रेडिकेट तो सेम है ही नहीं भाई, ये कैसे होगी फिर बात। तो ध्यान से देखिए, पूरा जैस्मिन किससे भरा हुआ है, फ्लावर से भरा हुआ है। अगर मैं इस जैस्मिन को फ्लावर कंसीडर करके चलूं, क्या मैं गलत बोलूंगा? क्योंकि अल्टीमेटली सारे के सारे जैस्मिन है तो फ्लावर का ही पार्ट ना, तो ये जैस्मिन तो है ही है, साथ के साथ किसके इक्विवेलेंट है, ये फ्लावर्स के भी इक्विवेलेंट है। समझ में आई बात? तो ये वाली पॉइंट हमें कहां से स्ट्राइक करेगी, ऑप्शन का रेफरेंस लेके, क्योंकि हमारी पहली प्रायोरिटी क्या रहती है कि हमें सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम मिलना चाहिए। तो सब्जेक्ट प्रेडिकेट तो सेम है ही नहीं, फिर हम ऑप्शन का रेफरेंस लेंगे, नन ऑफ दीज ऑप्शन आपको आती नहीं है। तो सडनली दिमाग में आया कि कोई भी फॉलो नहीं कर रहा तो नन फॉलो वाला ऑप्शन तो होना चाहिए था कि कोई भी अनुसरण नहीं करता, बट आइदर और दिखा। और मैंने आपको पहले भी बोला है स्टार्टिंग में, जब हमारा चौथा क्वेश्चन था शायद, क्वेश्चन नंबर फोर, वहां से आइदर और की क्लैरिटी दी थी ना। अगर आपके माइंड में नहीं आता कि हम भूल चुके हैं कि आइदर और का पेयर बन रहा था, तो जब भी आप अपना आंसर मार्क करने बैठेंगे, ऑप्शन तो गो थ्रू करने ही करेंगे ही करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। कहीं भी ऑप्शन में आपको आइदर और दिखा तो क्रॉस चेक कर लेना उस चीज को कि कहीं वो आइदर और तो नहीं बना रहे थे, ठीक है। ऐसा बहुतों के साथ होता है कि आइदर और का पेयर बनाना ही भूल जाते हैं, तो ऑप्शन से आपको वो चीज स्ट्राइक हो सकती है, हेल्पफुल रहते हैं ऑप्शन। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं फोर ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं तो ऑप्शंस को पैरेलली मान के चलो, ठीक है। नन ऑफ दीज नहीं आ रहा तो उसका बेनिफिट बहुत है। नो पिंक इज येलो, कोई भी हिस्सा पिंक का येलो नहीं है। नो येलो इज वाइट, कोई भी हिस्सा येलो का वाइट नहीं है। ऑल रेड आर येलोज, सारे रेड जो हैं वो येलो का पार्ट है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा बड़ा करके बना देता हूँ। ये येलो का पार्ट था और सारे के सारे रेड जो हैं वो येलो बन के बैठे हैं। चलो निष्कर्ष पे आइए। कहता है no red is a pink, तो इसके लिए आपको रेड और पिंक में क्रॉस चाहिए। ये देखो दिखा ट्रू, क्योंकि पिंक येलो नहीं है, येलो भी पिंक नहीं है, तो रेड भी तो येलो का पार्ट है, वो भी पिंक नहीं है। No red is a white, तो उसके लिए आपको रेड और व्हाइट में भी क्रॉस दिखा, ये देखो ट्रू, क्योंकि येलो व्हाइट नहीं है तो रेड भी तो येलो का पार्ट है, वो भी व्हाइट नहीं है। नो व्हाइट इज येलो, कोई भी हिस्सा व्हाइट का येलो नहीं है, ये भी ट्रू हो गया। Answer would be all follow, क्योंकि हमें व्हाइट और येलो में भी डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन जो है वो विजिबल हो रहा था, ठीक। सम शर्ट्स आर रेड, कुछ हिस्सा शर्ट का रेड बन के बैठे हैं।
नो रेड इज जीन्स, कोई भी हिस्सा रेड का जीन्स नहीं है, पहला निष्कर्ष। No jeans is a shirt, तो उसके लिए जीन्स और शर्ट में क्रॉस दिखाओ, नहीं दिख रहा तो गलत। Some jeans are not red, कुछ हिस्सा जीन्स का रेड नहीं है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब रेड ही जीन्स नहीं है तो जीन्स भी रेड नहीं है। फुल्ली पोर्शन जीन्स का रेड के साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा है, कंप्लीट पोर्शन। जब कोई भी हिस्सा जीन्स का रेड है ही नहीं, तो अगर इसमें से मैं आधा टुकड़ा उठा लूं जीन्स का और मैं उसको बोलूं कि ये पोर्शन जीन्स का रेड नहीं है, क्या मैं गलत बोल रहा हूं? बिल्कुल भी नहीं। जब फुल्ली पोर्शन ही जीन्स का रेड के साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा है तो ये वाला हिस्सा भी जी रेड के साथ नेगेटिव रिलेशन ही बनाएगा। इसलिए यहां पर आपका आंसर रहेगा only conclusion second follows. Okay, चलो। ऑल होटल्स आर ट्रक्स, सभी पोर्शन होटल्स का ट्रक्स का पार्ट है। सम ट्रक्स आर रिक्शाज, कुछ हिस्सा ट्रक्स का रिक्शा बन के बैठे हैं। ऑल रिक्शाज आर ट्रैम्स, कुछ हिस्सा रिक्शा का ट्रैम्स है, ये ट्रक्स थे, ठीक है। Some trams are clouds, repeat ना हो बस। सम ट्रैम्स, ये रिपीट हो गया। सम ट्रैम्स आर ट्रक्स, ये देखो जल्दी से खत्म करूंगा, ये हिस्सा ट्रैम्स का ट्रक्स का पार्ट है। सम ट्रैम्स आर होटल्स, गलत, होटल्स और ट्रैम्स के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं आपको। सम क्लाउड्स आर रिक्शा, कुछ हिस्सा क्लाउड का रिक्शा के अंदर विजिबल नहीं हो रहा, तो ये भी गलत। उत्तर क्या होगा? Only one follows. Some carrom are white, कुछ हिस्सा कैरम का वाइट बन के बैठे हैं। ऑल रेड आर कैरम, सारे के सारे रेड किसका पार्ट है? कैरम का। विजिबल हो रहा है? हम्म, सारे रेड किसका पार्ट है? कैरम का। पहला। अब ये कंक्लूजन देखो, तीनों के तीनों गलत, नन फॉलो, डायरेक्टली मार्क कर दो, नाइदर कंक्लूजन फॉलोज। ये कैसे डायरेक्टली कर दिया भाई? ये देखो दोनों स्टेटमेंट्स हमें क्या गिवन है? पॉजिटिव, सम और ऑल पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का पार्ट है, तो पॉजिटिव स्टेटमेंट्स के सेट में कभी भी आप नेगेटिव कंक्लूजन पूछो, ये देखो सारे नेगेटिव कंक्लूजन थे। पॉजिटिव स्टेटमेंट्स के सेट में नेगेटिव कंक्लूजन सारे के सारे गलत होते हैं। बताया था ना स्टार्टिंग में कि अगर हमारे पास नेगेटिव कंक्लूजन का सेट है, सॉरी नेगेटिव स्टेटमेंट्स का सेट है, सारी स्टेटमेंट्स नो वाली हैं, उसमें कोई भी पॉजिटिव कंक्लूजन पूछ लो कुछ ट्रू ही नहीं होता, तो रिवर्स भी ट्रू होता है। जब हमारे पास पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का सेट है, नेगेटिव कंक्लूजन कोई भी पूछ लो कोई भी ट्रू नहीं होता। तो मतलब बिना वेन डायग्राम बनाए आप आंसर मार्क कर सकते थे, नन फॉलोज या नाइदर कंक्लूजन फॉलोज, कोई भी निष्कर्ष जो है वो अनुसरण नहीं करता है यहाँ पर, ठीक है। चलो, तो ये बेसिक स्ट्रॉन्ग होने का प्लस पॉइंट यही रहता है।
मोस्ट सूट्स आर ट्राउजर्स, हाँ जी, मोस्ट का मतलब क्या होता है? ज्यादातर, मतलब कि सम, तो सम सूट्स आर ट्राउजर्स, ठीक है। सम शर्ट्स आर टाइज, ये ट्राउजर्स हैं, अभी तक शर्ट्स, शर्ट्स डिफाइन नहीं हुआ, टाइज भी डिफाइन नहीं हुआ। अगला उठा लीजिए, ऑल सूटकेस आर वॉचेस, ये सारे अलग अलग बनेंगे, ठीक है। ये फेज इलेवन में आया हुआ क्वेश्चन है, बनाओ सारे अलग अलग बनाओ। सम शर्ट्स आर टाइज, ये अलग बनेगा, सम शर्ट्स आर टाइज ये अलग बनेगा, कोई कॉमन कनेक्शन नहीं है। ऑल सूट केसेस आर वॉचेस, ये भी अलग बनेगा, ऑल सूट केसेस आर वॉचेस। ये सूट्स था, अकेला सूट था, ये सूट केस है, ठीक है। चलो निष्कर्ष, ऑल ट्राउजर्स आर सूट्स, क्या सारे ट्राउजर सूट्स का पार्ट है? नहीं, कुछ हिस्सा ट्राउजर का सूट बन के बैठा है, ऑल थोड़ा है, गलत। सम शर्ट्स आर सूटकेस, क्या कुछ शर्ट्स जो है वो सूटकेस का पार्ट है? ये तो कनेक्शन ही नहीं बन रहा दूर दूर तक वेन डायग्राम का, तो ये तो गलत होना ही बनता है। नेगेटिव कंक्लूजन है गलत, पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का सेट था तो नेगेटिव कंक्लूजन गलत होगा। अब चेक करो, ये नेगेटिव कंक्लूजन आया, some shirts are not watches, इसका सब्जेक्ट प्रेडिकेट देखो किसी और के साथ मैच कर रहा है, बिल्कुल भी नहीं मैच कर रहा, क्योंकि देखो हमें आइदर वन और थ्री गिवन था ऑप्शन, मैंने देखा ये ऑल ट्राउजर आर सूट्स है, ये शर्ट्स और वॉचेज है, सब्जेक्ट प्रेडिकेट टोटली डिफरेंट है, तो यहां पर हमें आंसर मार्क करना पड़ेगा none of the conclusion follow, ठीक है। No mug is a bucket, कोई भी हिस्सा मग का बकेट नहीं है। दूसरा, सभी मग्स जो हैं वो कप्स हैं, कुछ कप्स जो हैं वो स्पून्स का पार्ट बन के बैठे हैं। चलो निष्कर्ष क्या कहता है देखो, सम स्पून्स आर बकेट्स, कुछ हिस्सा स्पून का बकेट कहाँ है, दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है, पहला गलत हो गया। सम मग्स आर स्पून्स, तो कुछ हिस्सा मग्स का स्पून के अंदर, ये देखो क्या इसके साथ मग्स अटैच हो रहे हैं, कॉमन पोर्शन शेयर हुआ नहीं विजिबल, तो ये भी गलत हो गया। Some cups are not buckets, अब देखो कोई भी मग बकेट नहीं है, अगर मग्स बकेट नहीं है तो मग्स के अंदर कुछ हिस्सा कप्स का भी तो आ रहा था, ये देखो ये कुछ हिस्सा कप्स का भी तो आ रहा है, तो जो पोर्शन कप्स का मग्स के अंदर आया वो बकेट नहीं है, तो तीसरा निष्कर्ष बिल्कुल सही है, ओनली थर्ड फॉलो। ऐसे कंक्लूजन के ऊपर आपको पकड़ बनानी है। तीन कंक्लूजन आए, चार कंक्लूजन आए, तीन मान के चलते हैं ऑन एन एवरेज, कई बार दो भी कंक्लूजन के ऊपर बेस्ड आ जाता है। एक भी कंक्लूजन का आंसर गलत मार्क कर दिया ना, वो ट्रू था उसे फॉल्स कर दिया, फॉल्स वाले को ट्रू बना दिया, पूरे आंसर की पिक्चर ही चेंज हो जाएगी आपकी। तो कंक्लूजन को केयरफुली मार्क करना कि वो सही है या गलत है, ठीक है। चलो ऑल नाइव्स आर एक्सिस, सारा हिस्सा नाइव्स का एक्सिस बन के बैठे हैं। ऑल एक्सिस आर स्वोर्ड्स, सारे एक्सिस स्वोर्ड्स का पार्ट है और सारे के सारे सोज जो हैं वो स्वोर्ड्स का पार्ट है, सारे आरियां जो हैं वो तलवारें हैं। ठीक है, चलो पहला, ऑल स्वोर्ड्स आर नाइव्स, क्या सभी स्वोर्ड्स नाइव्स के अंदर आ रहे हैं? नहीं, गलत। सारा नाइफ का पोर्शन स्वोर्ड्स बन के बैठा है, सारा स्वोर्ड थोड़ा नाइव्स के अंदर आ रहा है, इसलिए पहला गलत। सम एक्सिस आर सोज, क्या एक्सिस का कुछ भी पोर्शन सोज के साथ कनेक्टेड है? ये देखो यहां तो रिलेशन सोज का सिर्फ स्वोर्ड के साथ गिवन है और किसी के साथ नहीं गिवन, तो दूसरा भी गलत। ये तो गलत होगा ही होगा क्योंकि पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का सेट है, नेगेटिव कंक्लूजन गलत होता है। तो चेक करो आइदर और का पेयर ऑप्शन के थ्रू देखो, टू और थ्री में चेक कर लो, टू और थ्री में आइदर और बना, ये देखो एक्स और सोज दोनों कॉमन है, सब्जेक्ट प्रेडिकेट दोनों फॉल्स है और कॉम्प्लीमेंट्री पेयर भी बन रहा है, इसलिए हमें ए ऑप्शन मार्क करना पड़ेगा। अगर हम बाई चांस भूल जाते हैं आइदर और का पेयर बनाना तो ठीक है, ऑप्शन को गो थ्रू कर लो, आइदर और दिखा बना के देख लो, बस सिंपल बात खत्म। No pigeon is a dove, कोई भी हिस्सा पीजन का डव नहीं है। सम डव्स आर स्पैरोज, कुछ हिस्सा डव्स स्पैरोज बन के बैठे हैं और सभी के सभी स्पैरोज जो हैं वो बर्ड्स का पार्ट है। निष्कर्ष पे आइए, पहला, some sparrows are not pigeons, कुछ हिस्सा स्पैरो का पिजन्स नहीं है। ये वाला देखो, ये हिस्सा स्पैरोज का ऐसा है जो पिजन्स नहीं है। क्यों भाई? पिजन्स डव नहीं है तो डव भी पिजन्स नहीं है। अगर डव का कोई भी हिस्सा पिजन्स नहीं है तो जो पोर्शन स्पैरोज का डव्स के अंदर आ रहा है वो भी पिजन्स नहीं है। सम स्पैरोज आर डव्स, क्या कुछ हिस्सा स्पैरोज का डव्स है? ये वाला बताया तो, जो पिजन्स नहीं है। तीसरा, सम बर्ड्स आर डव्स, क्या कुछ हिस्सा बर्ड्स का डव है? ये वाला, क्योंकि ये देखो ये पूरा सर्कल बर्ड्स का है, तो बर्ड्स का कुछ पोर्शन डव्स ने भी शेयर किया हुआ है। ऑल फॉलो, ठीक है, तीनों के तीनों अनुसरण करते हैं, तीसरा भी सही है। ऑल कीज आर विंडोज, सारी की सारी कीज विंडोज का पार्ट है, कोई भी विंडो जो है वो डोर नहीं है, और कुछ डोर ऐसे हैं जो लॉक्स बन के बैठे हैं। निष्कर्ष, सम लॉक्स आर कीज, क्या कुछ हिस्सा लॉक्स का कीज के अंदर आया? नहीं विजिबल तो गलत। ये देखो कोई कॉमन कनेक्शन नहीं है, कोई भी लॉक विंडो नहीं है। हाँ जी, कोई भी लॉक विंडो नहीं है तो उसके लिए लॉक और विंडो में भी क्रॉस चाहिए।
गलत। कोई भी डोर की नहीं है, हाँ जी, कोई भी डोर की नहीं है, ये सही हो गया, ठीक है। ये देखो, क्योंकि कोई भी विंडो डोर नहीं है, कीज भी तो विंडो का पार्ट है, तो वो भी डोर नहीं है, तो तीसरा सही हुआ। तो मार्क क्या करेंगे, ओनली थर्ड फॉलोज, ठीक है। चलो अब इस चीज को हम थोड़ा केयरफुली और देख सकते थे। सारी की सारी कीज अल्टीमेटली किसका पार्ट है, विंडोज का ही पार्ट है। अगर मैं इस कीज को विंडो के साथ रिप्लेस कर दूं, कोई फर्क थोड़ा पड़ेगा, सारी कीज विंडोज से ही भरी हुई है ना। तो यहां पर देखो एग्जामिनर की गलती है, आइदर और का पेयर बन सकता था इनमें। Some locks are window, no lock is a window. Jasmine वाला क्वेश्चन किया था ना, फ्लावर्स वाला, चेक कर लो, वही सेम सेंस यहां पर भी है, क्योंकि अल्टीमेटली कीज किसका पार्ट है, विंडोज का ही पार्ट है, सारी कीज विंडो से भरी हुई हैं, तो मैं इस वाले कीज को विंडो के इक्विवेलेंट मान सकता हूं। ये देखो कीज सारी की सारी विंडो के इक्विवेलेंट है, समझ में आई बात। तो यहां पर सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम हो जाता है, दोनों फॉल्स हो जाते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर भी है। तो ऐसी सिचुएशन में आप ऑब्जेक्शन डाल सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या रहेगा, आइदर वन और टू एंड ओनली थ्री फॉलो, या तो पहला या दूसरा होगा और तीसरा निष्कर्ष अनुसरण करता है। एक्चुअल आंसर इसका ये होना चाहिए, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट है कंसेप्ट, इसको केयरफुली मार्क करना एग्जाम के अंदर। Next, all dinosaurs are extinct, सभी डायनासोर्स जो हैं वो एक्सटिंक्ट हैं, ठीक है, विलुप्त हो चुके हैं। नो टाइगर्स आर एक्सटिंक्ट, कोई भी टाइगर्स जो है वो एक्सटिंक्ट का पार्ट नहीं है। सम टाइगर्स आर ओमनिवोरस, कुछ हिस्सा टाइगर्स जो हैं वो ओमनिवोरस है। पहला, सम ओमनिवोरस आर डायनासोर्स, क्या कुछ हिस्सा ओमनिवोरस का डायनासोर के अंदर आया? विजिबल नहीं है, तो पहला गलत हो गया। नो टाइगर्स आर डायनासोर्स, कोई भी हिस्सा टाइगर्स का डायनासोर्स नहीं है, बिल्कुल ठीक है। क्यों? सारे डायनासोर्स एक्सटिंक्ट का पार्ट है, कोई भी एक्सटिंक्ट जो है वो टाइगर नहीं है, तो डायनासोर भी टाइगर नहीं है। डायनासोर्स टाइगर्स नहीं है तो टाइगर्स भी डायनासोर्स नहीं है, रिवर्स भी ट्रू हुआ। सम टाइगर्स आर डायनासोर्स, क्या कुछ हिस्सा टाइगर का डायनासोर, अभी तो डिस्कस करके हटे हैं, ओके। तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ दूसरा निष्कर्ष अनुसरण करेगा। ऑल डॉग्स आर कैट्स, सभी डॉग्स कैट्स का पार्ट है, कोई भी बैट कैट नहीं है। सम रैट्स आर बैट्स, कुछ हिस्सा रैट का बैट बन के बैठे हैं।
कुछ हिस्सा रैट का बैट बन के बैठे हैं। निष्कर्ष पहला क्या कहता है? कहता है सम कैट्स आर रैट्स, कुछ हिस्सा कैट का रैट के अंदर विजिबल हुआ, कॉमन पोर्शन नहीं शेयर कर रही तो गलत। सम डॉग्स आर बैट्स, क्या कुछ हिस्सा डॉग्स का बैट के अंदर आया? गलत, ये तो नेगेटिव रिलेशन बना रहे हैं। No dog is a bat, ये बिल्कुल सही है क्योंकि बैट डॉग नहीं है तो डॉग भी बैट नहीं है। सिर्फ तीसरा निष्कर्ष अनुसरण कर रहा है। ऑल बेड्स आर पिल्लोज, देखो स्पीड बढ़ गई होगी ना, पॉइंट क्लियर हो चुके होंगे। No pillow is a chair, कोई भी हिस्सा पिल्लो का चेयर नहीं है। सम टेबल्स आर चेयर्स हो गया। निष्कर्ष पे आइए, सम टेबल्स आर पिल्लोज, क्या कुछ हिस्सा टेबल का पिल्लो के अंदर है? गलत, नहीं visible. Some beds are table, कुछ हिस्सा बेड्स का टेबल के अंदर है, गलत हो गया ये भी। No bed is a chair, कोई भी हिस्सा बेड का चेयर नहीं है, बिल्कुल ठीक है क्योंकि बेड अल्टीमेटली पिल्लो का ही पार्ट है। यहाँ पर भी तीसरा अनुसरण करता है, ठीक है। पिछला और ये क्वेश्चन सेम है, पैरामीटर्स अलग अलग हैं बस, बाकी क्वेश्चन की सेंस टोटली सेम है, स्टेटमेंट से लेके कंक्लूजन तक। सम क्रोज आर माइनस, मतलब मैना, some crows are mynas, some mynas are birds, बाकी क्या होती हैं फिर? चलो डेली लाइफ से कनेक्ट नहीं करना। नो वाला गलत, पॉजिटिव स्टेटमेंट का सेट है, ये भी गलत हो गया। सम वाली स्टेटमेंट है तो ऑल वाले कंक्लूजन भी गलत होते हैं। सम बर्ड्स आर क्रो, ये चेक कर लो क्या कुछ हिस्सा बर्ड का क्रो के अंदर है, गलत। देखो मैंने डायरेक्टली मार्क कर दी है बिना वेन डायग्राम देखे। पॉजिटिव स्टेटमेंट का सेट था, नेगेटिव कंक्लूजन गलत। और एक ट्रिक और भी होती है, जब आपके पास सारी स्टेटमेंट सम वाली हो, ऑल वाला कुछ भी ट्रू नहीं होता। जब कुछ पोर्शन ही शेयर कर रहे हैं हर एक पैरामीटर दूसरे के साथ, तो फुल्ली पोर्शन कहां से शेयर कर लेंगे? सम के केस में सम वाला पेयर ही ट्रू होता है, वो भी इमीडिएट अगर बनता हो तो। जैसे सम बर्ड्स आर क्रोज, क्या बर्ड और क्रो इमीडिएट थे? नहीं थे ना, तो इसलिए वो भी गलत हो गया। अब ऑप्शन में आइदर और उठाओ, देखो आइदर और काफियों में बन रहा है तो बेहतर है ये देखो क्रो बर्ड, ओके। यहां पर क्या है, मैनाज और क्रो, क्या मैना और क्रो यहां पर कोई कॉमन था? नहीं था ना, तो क्रो और बर्ड वाला ये वाला गिवन है आपको, तो पहले और तीसरे में आइदर और बन गया, ठीक है। सम और नो में आइदर और पॉसिबल है, ओके। इनका सब्जेक्ट प्रेडिकेट चाहे सेम हो चाहे एक्सचेंज कर रहा हो पोजीशन, इस चीज का भी ध्यान रख लेना। जब भी आपका सम और नो में आइदर और का पेयर बनेगा तो चाहे इनका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट पैरेलल हो या आपस में पोजीशन एक्सचेंज कर रहा हो। यहां पर देखो पोजीशन एक्सचेंज हो रही है, इधर क्रो बर्ड है, इधर बर्ड क्रो है, पोजीशन एक्सचेंज हो रही है ना, तो भी ये आइदर और का पेयर पॉसिबल है। जब आपका ऑल और सम नोट का आइदर और का पेयर बना तो उसमें एक चीज का ध्यान रखिएगा, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट की पोजीशन पैरेलल होनी चाहिए, उसमें एक्सचेंज नहीं हो सकती पोजीशन, ठीक है। तो आइदर और के पेयर को लेके कंडीशंस हैं कुछ, तो यहाँ पर पहले और तीसरे में आइदर और बनेगा बस। Next, all tools are spanners, सारे टूल्स स्पैनर्स हैं, कुछ स्पैनर्स यूटेंसिल्स हैं, कोई भी स्पैनर आयरन नहीं है। चलो निष्कर्ष के ऊपर आइए। पहला क्या कहता है? कहता है सम टूल्स आर आयरन्स, कुछ हिस्सा टूल्स का क्या आयरन के अंदर आया, विजिबल है कॉमन पोर्शन? बिल्कुल भी नहीं। कुछ यूटेंसिल्स टूल्स हैं, क्या यूटेंसिल का कुछ भी हिस्सा टूल्स के अंदर विजिबल हुआ आपको? ये देखो कॉमन पोर्शन शेयर नहीं कर रहे तो ये भी गलत हो गया। Some utensils are not iron, कुछ हिस्सा यूटेंसिल का, कौन सा? ये वाला जो स्पैनर बन के बैठे हैं, वो आयरन नहीं है। ओनली थर्ड फॉलो, समझ आ गया ना? नेगेटिव क्रॉस या डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन मैंने देख लिया। नेगेटिव रिलेशन किसमें था? स्पैनर और आयरन में। अगर स्पैनर आयरन नहीं है तो सारे टूल्स भी आयरन नहीं है, और कुछ पोर्शन जो यूटेंसिल का स्पैनर बन के बैठे थे वो भी आयरन नहीं है। सम डेस्क आर ट्रेज, कुछ हिस्सा डेस्क का ट्रेज के अंदर आ रहा है। Some trays are plates, some plates are desk, some plates are desk. इसको दो बार बनाना चाहें तो बना सकते हैं, अदरवाइज आपका वेन डायग्राम ये बनेगा। कुछ डेस्क ऐसी हैं जो ट्रे हैं, कुछ ट्रे प्लेट हैं और कुछ प्लेट जो हैं वो डेस्क हैं। वैलिड ये भी है, वैलिड ये भी है, मैटर नहीं करता। निष्कर्ष आपको चेक करने आने चाहिए। सारी स्टेटमेंट सम वाली हैं, ऑल वाले कंक्लूजन सारे गलत। अभी बता के हटा था, सिर्फ इसको चेक कर लो। सम प्लेट्स बिल्कुल सही होगा क्योंकि आपस में कोई ना कोई पोर्शन तो सारे के सारे शेयर कर ही रहे थे, तो ओनली थर्ड फॉलो मार्क करो, बस खत्म बात, ठीक है। सम कूलर्स आर मिक्सर्स, कुछ हिस्सा कूलर्स का मिक्सर्स बन के बैठे हैं। सम मिक्सर्स आर सीजर्स हैं, सम सीजर्स आर नाइफ्स। देखो फिर से, कुछ कूलर मिक्सर हैं, कुछ मिक्सर सीजर हैं, कुछ सीजर नाइफ्स हैं, सारी सम वाली हैं। नो वाला गलत, ऑल वाला गलत होगा, नो वाला भी गलत होगा। क्यों? पॉजिटिव स्टेटमेंट का सेट है, नेगेटिव कंक्लूजन गलत हो गया। कुछ नाइफ्स मिक्सर्स हैं, नाइफ्स और मिक्सर्स इमीडिएट पेयर नहीं है, गलत। कुछ सीजर कूलर हैं, सीजर और कूलर इमीडिएट पेयर नहीं है, गलत। कुछ नाइफ्स कूलर हैं, कुछ नाइफ्स कूलर इमीडिएट पेयर नहीं है, गलत। अब इसका सब्जेक्ट प्रेडिकेट क्या है? नाइफ और मिक्सचर। इसका क्या है? नाइफ और मिक्सचर। तो इसमें फर्स्ट और फोर में आइदर और बना डालो, खत्म बात। एक ही ऑप्शन आइदर और में एग्जिस्ट कर रहा है ना, उनको ही क्रॉस चेक कर लो बस, ओके।
सम डोल्स आर रॉकेट्स, देखो किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी कंफ्यूजन आती है ना एक्सप्लेनेशन में, उसको रिवाइंड करके देख लेना। Some rockets are engines, all engines are solids. Positive statement का सेट है, नेगेटिव कंक्लूजन गलत, इसको चेक करो बस। सम डोल्स आर सॉलिड, क्या कुछ हिस्सा डोल का सॉलिड के अंदर आया? नहीं है ना विजिबल। ये देखो, ये डोल का पोर्शन है, ये सॉलिड का पोर्शन है, विजिबल नहीं है तो ये भी गलत। अब डोल्स और सॉलिड है, ये भी डोल और सॉलिड है, तो आइदर वन और थ्री बन गया बस। क्या टफ टास्क है बताओ, इतना तो सिंपल हो गया। तो ये बेसिक्स स्ट्रोंग होनी चाहिए, जैसे मैंने डायरेक्टली कर दिया ना, क्योंकि ये सारा पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का सेट था, पॉजिटिव स्टेटमेंट का सेट है तो नेगेटिव कंक्लूजन गलत ही होते हैं। No pilgrim is a traveller, कोई भी हिस्सा पिलग्रिम का ट्रैवलर नहीं है, कोई भी ट्रैवलर जो है वो पर्सन नहीं है। बाकी कौन होगा? ये पिलग्रिम है। सारे वर्कर्स जो हैं वो पिलग्रिम्स हैं। इसको दोबारा बनाना पड़ेगा, फर्स्ट वाला सर्कल छोटा है थोड़ा। सारे वर्कर्स जो हैं वो पिलग्रिम्स हैं। देखो विजिबल हो रहा है, ओके है। चलो निष्कर्ष पे आते हैं। सम पिलग्रिम्स आर वर्कर्स, कुछ हिस्सा पिलग्रिम का वर्कर है, बिल्कुल है। जब सारे वर्कर ही पिलग्रिम बन के बैठे हैं तो पिलग्रिम का कुछ हिस्सा वर्कर्स ने कंज्यूम किया हुआ था। No worker is a person, तो वर्कर और पर्सन में क्रॉस नहीं दिख रहा। कोई भी वर्कर ट्रैवलर नहीं है, बिल्कुल नहीं है, ये चेक करो, वर्कर ट्रैवलर नहीं है क्योंकि पिलग्रिम ट्रैवलर नहीं है, तो ये वाला निष्कर्ष सही होगा। ठीक है, चलो फोर्थ, कोई पर्सन पिलग्रिम नहीं है तो पर्सन और पिलग्रिम में क्रॉस चाहिए था, तो ये भी गलत हो गया। सिर्फ और सिर्फ पहला और तीसरा, only first and third follow कर रहा है। ठीक है, चलो आगे। सम पेन्स आर बॉक्सेस, कुछ हिस्सा पेन्स का बॉक्सेस है, कोई भी बॉक्स जो है वो फैन नहीं है, और कुछ पेन्स ऐसे हैं जो फैंस हैं, कुछ पेन बॉक्सेस भी हैं, कुछ कोई भी बॉक्स फैन नहीं है, तो इसको ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो जैसे बना रहे हो। ठीक है, और इसका ऑल्टरनेट वेन डायग्राम एक और भी हो सकता है, क्योंकि पेन्स कॉमन हो गए ना यहाँ पर। ये देखो, इसको ऐसे भी बना सकते थे, कुछ पेन्स जो हैं वो बॉक्सेस हैं। तीसरी स्टेटमेंट पहले उठा लो, कुछ पेन्स ऐसे हैं जो फैन हैं और कोई भी बॉक्स जो है वो फैन का पार्ट नहीं है। ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो, ये भी ओके है, ये भी ओके है। पैरामीटर्स आपको कनेक्ट करने आने चाहिए बस।
No pen is a fan, तो आपको पेन और फैन में क्रॉस चाहिए, बट कुछ पेन तो फैन फैन का पार्ट थे। देखो पेन और फैन में डायरेक्ट क्रॉस कहाँ गिवन हो गया। No box is a pen, box और पेन में क्रॉस दिखना चाहिए, वो तो कुछ पोर्शन शेयर कर रहे हैं। सम फैंस आर पेन्स, क्या कुछ हिस्सा फैंस का पेन है? जी बिल्कुल है, ये देखो ये बन के बैठे हैं, क्योंकि अगर कुछ हिस्सा पेन का फैन के अंदर आ रहा है तो कुछ हिस्सा फैन का भी पेन का पार्ट है, ठीक है, कॉमन पोर्शन है। सम बॉक्सेज आर पेन, कुछ हिस्सा बॉक्सेस का पेन भी है, अगर कुछ पेन्स बॉक्सेस हैं तो कुछ बॉक्सेस पेन भी हैं। तीसरा और चौथा दोनों अनुसरण करते हैं, डी ऑप्शन। चलो ये था हमारा सारे का सारा श्योरिटी का केस। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा श्योरिटी क्लियर हुआ या नहीं। अब एक काम करो, वीडियो को आगे मत देखो, इसको अगले दिन जाके देखना। अगर आप कहीं ना कहीं कंसेप्ट्स में लैक करते हो ना, पहले इनकी प्रैक्टिस करो खुद से, एक बार री अटेम्प्ट करो सारे के सारे क्वेश्चंस को श्योरिटी बेस्ड। अगर श्योरिटी क्लियर होगी तो ही पॉसिबिलिटी कर पाओगे, क्योंकि अगला जो टास्क हम शुरू करने वाले हैं वो पॉसिबिलिटी का होगा, और जो क्वेश्चंस होंगे वो मिक्स होंगे, जिसमें श्योरिटी और पॉसिबिलिटी दोनों चीज़ें इंक्लूड होंगी, दोनों कंक्लूजन इंक्लूड होंगे। ओके चलो, तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात मान के चल रहे हो, पहले श्योरिटी वाले केसेस री अटेम्प्ट करके देख रहे हो, तसल्ली होगी तो ही हम पॉसिबिलिटी के ऊपर आएंगे। तो पॉसिबिलिटी क्या होती है, पूरी की पूरी हिंदी में बात करें तो संभावना किसी चीज़ के होने की या ना होने की। जैसे मैं कहता हूं किसी भी क्लास का भी रिजल्ट नहीं आया, पेंडिंग है, तो क्लास और उसके रिजल्ट के बारे में कोई भी रिलेशन नहीं है, तो आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो। आधी क्लास पास भी हो सकती है, आधे फेल भी हो सकते हैं, सारे पास भी हो सकते हैं और सारे के सारे फेल भी हो सकते हैं। तो एजम्पशन का मतलब क्या है, पॉसिबिलिटी का मतलब क्या है कि अगर हमें किन्हीं भी दो पैरामीटर्स के बीच में कोई भी रिलेशन ना गिवन हो, किन्हीं भी पैरामीटर्स के बीच में कोई भी डाटा ना गिवन हो, आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो। ये हमारा पहला पॉइंट है, पॉइंट ए, ठीक है, कि जिन दो पैरामीटर्स में कोई भी डाटा गिवन ना हो, डाटा नॉट गिवन किन्हीं भी दो पैरामीटर्स के बीच में, देन एवरीथिंग इज पॉसिबल, वहां पर पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट करेंगी। ठीक है, दूसरा पैरामीटर, जिस चीज की हमें लगता है कि चीजें श्योरिटी में अवेलेबल हैं, पता है कि ये चीज ऑलरेडी गिवन है, उसको कभी भी पॉसिबिलिटी का पार्ट नहीं बनाना। ठीक है, वहां पर पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट नहीं करेंगी। तीसरा पैरामीटर क्या है, जहां पर आपकी स्टेटमेंट्स, आपके कथन, आपकी स्टेटमेंट्स, जो भी आपको डाटा दिया जाता है, अगर आपकी स्टेटमेंट्स कॉन्ट्राडिक्ट कर जाएं, जो भी आप पॉसिबिलिटी लगाने बैठोगे, अगर स्टेटमेंट्स की कॉन्ट्राडिक्शंस हो रही हैं तो वहां पर भी पॉसिबिलिटीज क्या होंगी, फॉल्स मानी जाएंगी।
ठीक है, तो इन तीन पॉइंट्स या तीन पिलर्स के ऊपर पॉसिबिलिटी बेस्ड है। श्योरिटी में अब तक क्या गिवन था कि जो चीजें दिखाई दे रही थी उसी को सच मानना था। यहां पर जो नहीं भी गिवन ना उसके बारे में एज्यूम करना है, तो यहां पर एजम्पशंस ही अलाउड होंगी। ठीक है, कौन कौन से पॉइंट है कि जिन दो पैरामीटर्स में अगर हमें कोई भी डाटा या कोई भी इंफॉर्मेशन ना दी गई हो वहां पर सारी पॉसिबिलिटीज वैलिड मानी जाएंगी। दूसरा, जहां पर हमें लगा कि चीजें श्योरिटी में गिवन की जा चुकी हैं वहां पर सारी की सारी पॉसिबिलिटीज क्या होंगी, फॉल्स, क्योंकि जो चीज डेफिनेटली एग्जिस्ट कर रही है उसकी और संभावना क्या बनाओगे, पॉसिबिलिटी तो एग्जिस्ट करेगी ही नहीं। तीसरा, जहां पर आपकी कथन, जो भी आपको डाटा दिया जाएगा स्टेटमेंट्स में, कथन में, अगर उनकी कॉन्ट्राडिक्शंस हो रही हैं कंक्लूजन के थ्रू, तो वहां पर भी पॉसिबिलिटी का कोई भी काम नहीं है। ठीक है, बाकी इनकी क्लियरिटी जो जो मैंने बोला कंक्लूजन के थ्रू देखिएगा, क्वेश्चन का रेफरेंस लेके ज्यादा क्लियर करूंगा। तो पहला कंक्लूजन देखिए क्या है, क्वेश्चन क्या है, ऑल फ्लैग्स आर सिंबल्स। सारे के सारे फ्लैग्स जो हैं वो सिंबल्स का पार्ट है। सभी सिंबल्स जो हैं वो प्राइड बन के बैठे हैं और कुछ प्राइड ऐसे हैं जो ब्राइट हैं। निष्कर्ष के ऊपर आओ, कहता all flag are bright pride, क्या सारा हिस्सा फ्लैग का प्राइड का बन के बैठा है पार्ट? बिल्कुल है, क्योंकि जब सारे के सारे फ्लैग्स सिंबल्स हैं और सारा सिंबल प्राइड बन चुका है, अगर सारा सिंबल प्राइड बन चुका है तो फ्लैग भी तो प्राइड का ही पार्ट होंगे। श्योरिटी बेस्ड कंक्लूजन है ये देखो, तो ये क्या हो गया, ट्रू। अब आगे आपको दो कंक्लूजन में ये देखो फ्रेज लिखा हुआ है इज अ पॉसिबिलिटी, मतलब पॉसिबिलिटी बेस्ड कंक्लूजन है, संभावनाएं। कहता सम फ्लैग्स आर ब्राइट, क्या ये संभावना है कि कुछ फ्लैग्स जो हैं वो ब्राइट हो जाएं? ये देखिए, क्या हमें फ्लैग और ब्राइट के बीच में कोई रिलेशन अवेलेबल है? अगर ये चीज श्योरिटी में होती है, सपोज इज अ पॉसिबिलिटी आपको ये नहीं गिवन, तो आप क्या मार्क करते? फॉल्स। पॉसिबिलिटी में ये ट्रू है। क्यों? क्योंकि हमें जिन दो चीजों के बीच में कोई भी डाटा या इंफॉर्मेशन ना गिवन हो, पॉसिबिलिटीज वही मानी जाती हैं ट्रू। यही तो बताया था, हमें फ्लैग और ब्राइट के बीच में कोई रिलेशन नहीं गिवन, तो उनके बीच में कुछ भी पूछ लो, होना संभावना के ऊपर होना चाहिए कंक्लूजन, पॉसिबिलिटी बेस्ड होना चाहिए, तो वहां पर सारी पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट करेंगी। तीसरा कहता है some symbols are bright is a possibility. और फिर से वही बात आती है, क्या हमें इस सिंबल का कंप्लीट ब्राइट के साथ कोई रिलेशन डायरेक्टली गिवन है? नहीं गिवन ना, तो इनमें भी सब कुछ पॉसिबल है। तो यहां पर आंसर रहेगा ऑल वन टू एंड थ्री फॉलो, तीनों के तीनों अनुसरण करते हैं। क्वेश्चन को थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट कीजिएगा क्योंकि आपको श्योरिटी और पॉसिबिलिटी दोनों चीजें मिक्स करके आती हैं। श्योरिटी में वही कंक्लूजन ट्रू या फॉल्स मार्क करने हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं।
पॉसिबिलिटी में जो चीजें नहीं दिख रही ना वो भी सही करनी है, ठीक है, उनको कंसीडर करके चलना है, एजम्पशन लगानी है। सम गोट्स आर ईगल, देखते रहिएगा, क्वेश्चन का रेफरेंस लेके ही क्लियर हो जाएगा, क्योंकि पॉसिबिलिटी जो है वो क्वेश्चन का रेफरेंस लेके ही समझ में आएगी। ये टोटली रट्टाफिकेशन है, ठीक है, क्योंकि चीजें आपको एज्यूम करनी पड़ती हैं। कुछ हिस्सा गोट का ईगल है, सभी ईगल्स ऐसे हैं जो स्नेक्स बन के बैठे हैं, और कोई भी डक जो है वो ईगल नहीं है। No duck is an eagle. चलो निष्कर्ष के ऊपर आते हैं। पहला कंक्लूजन देखिए, surety based, no snake is a goat. कोई भी हिस्सा स्नेक का गोट नहीं है, तो उसके लिए स्नेक और गोट में क्रॉस चाहिए था, बट कुछ हिस्सा तो गोट का स्नेक बन के बैठा है, फॉल्स। अगले पॉसिबिलिटी, ये देखो लिखा आया ना, तो डिफरेंशिएट करना आना चाहिए पहले तो, कौन सा श्योरिटी को डिफाइन कर रहा है, कौन सा पॉसिबिलिटी को। Some ducks are snakes is a possibility, कुछ डक्स स्नेक्स हैं, क्या ये संभावना हो सकती है? डक और स्नेक में देखो कोई कनेक्शन है, ये रहा डक्स, ये रहा स्नेक्स। डक का स्नेक के साथ कोई रिलेशन नहीं गिवन, तो सारी की सारी डक्स ही स्नेक का पार्ट हो सकती हैं। अब आप कहेंगे ये है तो सही रिलेशन, तो ये स्नेक टू डक है। अगर हमें स्नेक्स का डक के साथ पूछा जाता है रिलेशन, तो इस पोर्शन को कंसीडर करते कि कुछ हिस्सा स्नेक्स का ऐसा है जो डक्स नहीं है। हमें इस वाले पोर्शन का स्नेक्स का डक्स के साथ रिलेशन दिया गया है कि ये पोर्शन स्नेक का ऐसा है जो डक नहीं है। क्या हमें इस वाले का कोई डाटा गिवन है स्नेक का डक के साथ? तो ये वाला पोर्शन स्नेक का डक के साथ कोई रिलेशन नहीं बना रहा, तो ये वाला पोर्शन इसके साथ पॉसिबिलिटी में कैसे भी एग्जिस्ट करेगा। ये पोर्शन स्नेक का डक हो भी सकता था, नहीं भी हो सकता। अगर ये पोर्शन स्नेक का डक हो सकता है, some snakes can be ducks, तो पूरा पोर्शन डक का इधर भी आ सकता है। स्टेटमेंट भी नहीं कॉन्ट्राडिक्ट हुई, तो दूसरी पॉसिबिलिटी वैलिड है। हम सारा डक ही स्नेक बना सकते हैं, बट फिर भी इधर तो सम की बात की जा रही है। ओके, सम तो होगा ही होगा। Some ducks are not goats, ये श्योरिटी बेस्ड हो गया आपका, ये देखो वो तो कर चुके हो आप up to 37 question. Some ducks are some ducks are not goats, कुछ हिस्सा डक्स का गोट्स नहीं है। देखो सम नोट में आपको कभी भी दिक्कत आती है ना, अगर पहली बात अगर प्रैक्टिस प्रॉपर की हुई है, सम नोट से रिलेटेड अगर आपका कोई भी कंक्लूजन सही हुआ तो वो देखते ही मिल जाता है। अगर फिर भी आपको बाय चांस प्रॉब्लम आती है ना, एक काम करना, उस सम नोट वाले कंक्लूजन में सब्जेक्ट और प्रेडिकेट रिवर्स कर दो। हम ये चेक करते हैं, some goats are not ducks, इसको चेक करो।
कुछ हिस्सा गोट का डक नहीं है। कौन सा हिस्सा गोट का डक नहीं है? जो ईगल बन के बैठे हैं, क्योंकि डक ईगल नहीं है तो ईगल भी डक्स नहीं है, तो ये पोर्शन गोट का जो ईगल बन के बैठे हैं वो डक्स नहीं है। ये ट्रू होता ना, बट हमें क्या पूछा गया, some ducks are not goats, तो विजिबल नहीं है तो फॉल्स। रिवर्स में सम नॉट ट्रू नहीं होता। मोर ओवर इसकी तरह दिखना चाहिए था कि कौन सा पोर्शन डक का ऐसा है जो ईगल के साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा है, वो तो विजिबल ही नहीं हो रहा। सॉरी, डक का गोट के साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा हो, वो तो विजिबल ही नहीं है हमें। अगर हम गोट टू डक तक ट्रेवल करते हैं फिर विजिबल है, ये पोर्शन गोट का डक नहीं है, बट डक टू गोट की क्लियरिटी नहीं है, इसलिए वो कंक्लूजन क्या हो गया, फॉल्स। आंसर क्या मार्क करेंगे, only second follow. Most important concept के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था ये, ठीक है। तीनों के तीनों कंक्लूजन सही थे, बढ़िया लेवल के। आगे, ऑल ब्लू आर डॉग्स, सारा पोर्शन ब्लू का डॉग्स है, कोई भी डॉग जो है वो सिल्वर नहीं है, और सभी पिंक्स जो हैं वो डॉग्स हैं। चलो पहला निष्कर्ष, सम पिंक आर सिल्वर, क्या पिंक और सिल्वर में कोई कनेक्टिविटी है? गलत। No blue is pink is a possibility, संभावना के ऊपर आधारित कि कोई भी पोर्शन ब्लू का पिंक नहीं हो सकता, क्या ये संभावना है? वही बात आती है, क्या हमें ब्लू और पिंक के बीच में देखो कोई रिलेशन गिवन है, कनेक्शन दिखाई दे रहा है? ब्लू और पिंक में तो कोई रिलेशन ही नहीं given, then everything is possible. कुछ ब्लू पिंक हो भी सकते थे, कुछ ब्लू पिंक नहीं भी हो सकते, सारा ब्लू भी पिंक हो सकता है, ये भी संभावना है, और कोई भी ब्लू पिंक ना हो, संभावना वो भी है, ठीक है। तीसरा, सम ब्लू आर सिल्वर, कुछ हिस्सा ब्लू का सिल्वर के अंदर विजिबल हुआ, श्योरिटी में पूछ रहा है, नहीं विजिबल तो ये गलत, आंसर होगा ओनली सेकंड फॉलो। क्लियर है? तो ये श्योरिटी पॉसिबिलिटी मिक्स करके आते हैं, तो प्रैक्टिस भी उन्हीं की ही करेंगे हम। सम हाउसेज आर ट्रीज, कुछ हिस्सा हाउसेज का ट्रीज बन के बैठे हैं। ऑल फ्लावर्स आर हाउसेज, सभी के सभी फ्लावर जो हैं वो हाउसेज का पार्ट है। तीसरा क्या है, no vegetable is a flower, कोई भी हिस्सा वेजिटेबल का फ्लावर नहीं है। अच्छा है वेन डायग्राम, CHSL में आए हुए हैं पिछले साल question. Some houses are trees हो गए, ऑल फ्लावर्स आर हाउसेज भी हो गए, और कोई भी वेजिटेबल जो है वो फ्लावर नहीं है, बिल्कुल ठीक है। पहला, some vegetables are houses is a possibility, संभावना है क्या ये कि कुछ वेजिटेबल हाउसेज का पार्ट हो जाए? ये देखो फिर से वही बात आती है, हमें इस वाले हाउसेज का कंप्लीट वेजिटेबल के साथ कोई रिलेशन नहीं गिवन, तो ये वाले पोर्शन में पूरे का पूरा वेजिटेबल का पार्ट आ सकता है, सारा का सारा वेजिटेबल वाला पोर्शन इस हाउसेज के डॉटेड रीजन में आ सकता है। जब सारा ही आ सकता है तो सम भी पॉसिबल है फिर।
Some flowers are trees is a possibility, क्या कुछ हिस्सा फ्लावर्स का ट्रीज हो जाए, क्या ये संभावना है? जी बिल्कुल है, क्योंकि हमें फ्लावर और ट्री के बीच में देखो कोई भी रिलेशन नहीं given, then everything is possible, कोई भी संभावना मानो वैलिड होगी। ये श्योरिटी में हो गया। No vegetable is a house, कोई भी हिस्सा वेजिटेबल का हाउस नहीं है, तो उसके लिए वेजिटेबल और हाउस में क्रॉस दिखना चाहिए। हमें तो वेजिटेबल और फ्लावर के अंदर गिवन है, हाउस के अंदर थोड़ा गिवन है। ये गलत हो गया। आंसर होगा both one and two follow, पहला और दूसरा ही अनुसरण करते हैं बस। इसलिए मैं शुरू में ही बोल चुका हूं, सबसे पहले क्वेश्चन के ऊपर अप्रोच करने से पहले निष्कर्ष नहीं देखने हैं। वेन डायग्राम जो भी आपने स्टेटमेंट्स का बनाया है उनमें नेगेटिव रिलेशन को जज करो, ठीक है। अगला, नो डॉग्स आर कैट्स, कोई भी हिस्सा डॉग का कैट्स नहीं है। मोस्टली कैट्स, मोस्टली का मतलब क्या हो गया? Some, some cats are rats. अब अगला स्टेटमेंट देखिए क्या है, ये अपने एंड से नहीं दिया, एग्जाम में आ रखा है। Only a few rats are tigers, केवल और केवल कुछ ही रैट्स ऐसे हैं जो टाइगर्स का पार्ट है, मतलब some rats are not tigers. तो जो ये ओनली अ फ्यू है, ये दो चीजों को कंबाइन करके बनता है, सम प्लस सम नॉट। अब देखिए ये आपका एसएससी CPO और एमटीएस में आ रखे हैं। अगर आप 2023 से पहले वाले पेपर उठाएंगे, क्योंकि इससे पहले भी हमने Syllogism के सेशन लगाए हैं, वहां जाके आप देख सकते हो, वहां पर पता चल जाएगा आपको ओनली अ फ्यू क्या होता है। ओनली अ फ्यू सेंस ही बना के चलो, केवल कुछ ही रैट ऐसे हैं जो टाइगर हैं, मतलब केवल और केवल कुछ ही रैट टाइगर का हिस्सा है, मतलब रिमेनिंग रैट जो है वो टाइगर नहीं है, क्योंकि टर्म क्या गिवन है, ओनली अ फ्यू। अगर ओनली टर्म ना गिवन होती तो क्या होता, a few rats are tiger, कुछ रैट टाइगर है, बट ओनली टर्म जैसी ही आ गई मतलब वो सम और सम नॉट दोनों का कॉम्बिनेशन है। ओनली अ फ्यू का मतलब कुछ है और कुछ नहीं भी है, ठीक है। चलो इसे ध्यान से करिएगा। कहता some cats are not tigers, कुछ हिस्सा कैट का टाइगर नहीं है। कहां विजिबल है कैट और टाइगर में रिलेशन? तो पहला गलत हो गया। All rat being dog is a possibility, क्या सारा रैट डॉग का पार्ट हो सकता है? एक सेकंड के लिए मानते हैं हो सकता है, सारा रैट डॉग हो सकता है। जैसे ही रैट सारे का सारा डॉग बना, क्या वो अकेला जाएगा? नहीं, किसको लेके जाएगा साथ में? इस कैट वाले पोर्शन को भी लेके जाएगा। बट कोई भी कैट तो डॉग है ही नहीं। जब कैट कोई भी डॉग नहीं है तो जैसे ही रैट डॉग का पार्ट बना, उसने कैट को भी डॉग का पार्ट बना दिया। स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट कर गई। क्यों? क्योंकि कोई भी कैट जो है वो डॉग तो हो ही नहीं सकती थी। तो जहां कहीं भी स्टेटमेंट की कॉन्ट्राडिक्शंस हो वहां पर पॉसिबिलिटी क्या होती है? फॉल्स। तो यहां पर आंसर रहेगा नाइदर नॉर।
ओनली अ फ्यू में बात करें, अगर पूछा जाता क्या सारे रैट टाइगर हो सकते हैं, फॉल्स, क्योंकि केवल कुछ ही रैट टाइगर हैं, मतलब रिमेनिंग पोर्शन रैट का टाइगर नहीं है। अगर पूछा जाता some rats are not tigers, surety में कि कुछ हिस्सा रैट का टाइगर नहीं है, तो वो ट्रू होता। कौन सा? ये वाला पोर्शन रैट का टाइगर नहीं है, क्यों? ओनली अ फ्यू का केस था। तो काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, चांसेस आर देयर कि आपको पूछा जा सकता है। टीयर वन में ना सही तो टीयर टू में पूछा जा सकता है, तो इसको फॉर ग्रांटेड मत लेना, फ्री के नंबर देके जाएगा अगर आप ये अटेम्प्ट करके जाओगे, क्योंकि काफी स्टूडेंट्स इसे नहीं अप्रोच करके जाते हैं। ओके, फिफ्टी हंड्रेड मेथड लगा लो, देख लेना अगर सोल्व होता है तो। मुझे नहीं आता, स्टूडेंट्स कंप्लेंट करते हैं ऐसे कि फिफ्टी हंड्रेड से हो गया जी, फिफ्टी हंड्रेड लगा के देखना इस पर ओनली अ फ्यू का केस आया, जो जो मैंने लास्ट में कंक्लूजन बोले हैं, चेक करना उस पर वैलिड बनता है ये। Some convex are not concave, कुछ हिस्सा कन्वेक्स का कॉनकेव नहीं है, सम नोट से रिलेटेड स्टेटमेंट है। सम कनकेव आर प्लेन, कुछ हिस्सा कनकेव का प्लेन बन के बैठे हैं, सभी प्लेन जो हैं वो रेगुलर है। चलो निष्कर्ष देखिए, पहला हमारे पास क्या कहते हैं यहाँ पर, सम रेगुलर आर कनकेव, क्या कुछ हिस्सा रेगुलर का कनकेव है? जी बिल्कुल है, ये देखिए, ये पूरा हिस्सा देखिए रेगुलर का नहीं है, और कुछ हिस्सा रेगुलर का कनकेव ने कंज्यूम किया हुआ है, श्योरिटी में ट्रू हुआ। दूसरा पॉसिबिलिटी वे है, सारा कन्वेक्स जो है वो रेगुलर हो सकता है क्या, ये संभावना है? कन्वेक्स और रेगुलर में देखो फिर से कोई भी रिलेशन नहीं given, then everything is possible, true. अगर पूछा जाता क्या सारा कन्वेक्स कनकेव हो सकता है, फिर वो फॉल्स होता। क्यों? क्योंकि कुछ हिस्सा कन्वेक्स का तो कनकेव है ही नहीं। अगर पूछा जाता क्या सारा कनकेव कन्वेक्स हो सकता है, वो ट्रू है, क्योंकि कनकेव टू कन्वेक्स की पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट करेगी, यहां आ सकता है। ठीक है, तो यहां पर इसकी बात करें तो बोथ फॉलो। ओके, अगला, all wines are whisky, all wines are whisky, मन में लड्डू फूटा है। Some whiskies are beers, some whiskies are beers, कुछ हिस्सा विस्कीज का बियर्स के अंदर है और कुछ बियर्स जो है वो वोडकाज नहीं है, कुछ बियर्स जो है वो वोडकाज नहीं है। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ रखे हैं पिछले साल, ये देखो डीडीए के एग्जाम में आ रखा है, CHSL, काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे Syllogism में। एसएससी बेस्ड पैटर्न ही होता है इनका भी, इसलिए इंक्लूड किए हैं। सम बियर्स आर वोडकाज, क्या कुछ हिस्सा बियर्स का वोडकाज के अंदर है? नहीं, क्योंकि ये तो सम नोट था, कुछ बियर्स तो वोडकाज है ही नहीं।
अगर आधी क्लास फेल है तो इसका मतलब ये है कि आधी पास है, आधी के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। ऑल विस्कीज वोडकाज हो सकते हैं, क्या संभावना है कि सारा विस्कीज वोडका हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि हमें विस्की और वोडका के बीच में रिलेशन ही गिवन। और अगर विस्की वोडका बना तो ये वाला पोर्शन बियर का भी साथ में जाएगा, हो सकता है, क्योंकि इस वाले बियर वाले पोर्शन का हमें वोडका के साथ कोई भी रिलेशन नहीं गिवन। अगर पूछा जाता क्या कुछ बियर वोडकाज हो सकती हैं? हो सकती हैं, ये वाला पोर्शन बियर का वोडका हो सकता है, ठीक है, और ये नहीं भी हो सकता। अगर हो सकता है तो विस्की के साथ चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्टेटमेंट कौन सा कॉन्ट्राडिक्टोरी है? उत्तर ओनली सेकंड फॉलो। तो पॉइंट ध्यान से समझते रहो, यहां से ये नहीं है मतलब आपका कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन ले लिया दैट्स इट, काम खत्म। कंसेप्ट समझ के चलो तो ही फायदा है क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का, सेशन देखने का, अदरवाइज रहने दो भाई, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, कुछ और ही पढ़ लो। ओनली अ फ्यू, देखो आ गया, only a few A one are P five, केवल कुछ ही हिस्सा ए वन का ऐसा है जो पी फाइव बन के बैठे हैं, मतलब कुछ हिस्सा वन का फाइव नहीं है। क्यों लिखें वन फाइव एट, ऐसे नंबर ही लिख लेते हैं। केवल कुछ ही फाइव जो है वो एट बन के बैठे हैं, मतलब रिमेनिंग पोर्शन फाइव का एट नहीं है। निष्कर्ष के ऊपर आइए, सम ए वन आर एट, क्या कुछ हिस्सा एक का आठ के अंदर दिखा? नहीं। सारे पी फाइव टी एट कभी भी नहीं हो सकते। अब यहां पर एक कंसेप्ट आया कैन नेवर का। कैन नेवर किसके इक्विवेलेंट होता है? हमेशा आपका श्योरिटी के, मतलब के जो चीज अभी श्योरिटी में एग्जिस्ट नहीं कर रही वो कैन नेवर के केस में भी कभी नहीं करेगी। कहने का मतलब हमें यहां पर दिया गया था सभी फाइव एट कभी भी नहीं हो सकते, तो एक सेकंड के लिए मान के चलो कि ये फॉल्स है। क्या आप बोलते हो नहीं ये तो गलत है भाई? अगर ये गलत हुआ, आपने पूछा गया वैसे देखो कि सभी के सभी पांच आठ कभी भी नहीं हो सकते, आपने बोल दिया भाई ये गलत है, इसका मतलब ये हुआ आपके हिसाब से कि सारे पांच आठ हो सकते थे। क्या सारे का सारा पांच आठ हो सकता है? नहीं हो सकता ना। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि कुछ हिस्सा पांच का तो आठ है ही नहीं। ये देखिए ओनली अ फ्यू का केस गिवन था। जब कुछ हिस्सा पांच का आठ है ही नहीं तो आप खुद सोचिए क्या सारा पांच आठ हो सकता था? स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट कर गई ना, तो इसलिए ये सही है। सारे का सारा पोर्शन पांच का आठ कभी हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि कुछ हिस्सा पांच का आठ नहीं है। क्या बोला मैंने? कुछ हिस्सा पांच का आठ नहीं है। ये सम फाइव आर नॉट एट ये हमें गिवन था, इस वजह से सारे का सारा पांच आठ कभी भी हो नहीं सकता। तो जब भी आपको ऑल कैन नेवर का केस अवेलेबल हो तो वो किसके इक्विवेलेंट होता है? सम नोट के इक्विवेलेंट होता है।
कोर्स में मैंने कंप्लीटली ये डिटेल में बता रखा है, आधा पौना घंटे का सेशन ही कैन नेवर के ऊपर था, अगर याद हो तो आपको। अगर नहीं याद है, पहली बार पढ़ रहे हो तो कोई इशू नहीं है, रट सकते हो। वैसे मैंने पॉइंट आपको कंसेप्ट क्लियर कर दिया है कि कुछ हिस्सा पांच का आठ नहीं है, इस वजह से सारे का सारा पांच जो है वो आठ कभी हो ही नहीं सकता। सेंस बनी ना? तो जब भी ऑल कैन नेवर का केस आया तो सम नोट के इक्विवेलेंट होता है। अगर ये ट्रू है, सम फाइव आर नोट एट के कुछ हिस्सा पांच का आठ नहीं है, तो ऑल कैन नेवर भी हमेशा ट्रू ही होगा। ठीक है, ये ट्रिक बना रखी है हमने। आगे आएगा, टेंशन क्यों ले रहे हो, आगे देखिएगा। Only a few B are Q, केवल कुछ ही हिस्सा बी का ऐसा है जो क्यू बन के बैठे हैं, मतलब रिमेनिंग पोर्शन बी का क्यू नहीं है। और केवल कुछ ही क्यू ऐसे हैं जो वी बन के बैठे हैं, ये वाले, मतलब रिमेनिंग पोर्शन क्यू का वी नहीं है। ठीक है, सम और सम नोट दोनों का कॉम्बिनेशन है। देखो पहला क्या कहता है, कुछ बी वी है, क्या कुछ हिस्सा बी का वी के अंदर आया? गलत। सारे के सारे क्यू कभी भी वी नहीं हो सकते, सारा क्यू कभी भी वी नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता जी, ठीक है, नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये वाला पोर्शन तो क्यू का वी है ही नहीं, इसलिए सारा क्यू वी कभी भी हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि some Q are not V ये ट्रू था। अब समझ आ गया? अगर आप इसे फॉल्स बोलते हो तो आप कहीं ना कहीं सोच के चल रहे हो कि सारे क्यू वी का पार्ट हो सकते हैं, क्या सारा क्यू वी का पार्ट हो सकता है? नहीं हो सकता ना, इसलिए ये ट्रू है। समझ आ गई अब बात? फॉल्स नहीं बोलना इसको, क्योंकि सम नोट के इक्विवेलेंट है, सम नोट में ट्रू है तो कैन नेवर में भी क्या होगा, हमेशा ट्रू ही होगा। ओके, आगे ये देखो कैन नेवर वाले हैं, और क्लियर कर देता हूं। सम बाउल्स आर कप्स, कुछ हिस्सा बाउल्स का क्या है, कप्स है। सभी कप्स जो हैं वो ग्लासेस हैं, कुछ ग्लासेस जो हैं वो प्लेट्स हैं, और सभी प्लेट्स जो हैं वो यूटेंसिल बन के बैठे हैं। चलो कंक्लूजन्स के ऊपर आइए। अब कहता है सभी बाउल्स कभी भी यूटेंसिल नहीं हो सकते। आप खुद सोचिए, क्या सारे के सारे बाउल कभी यूटेंसिल नहीं हो सकते? हो सकते हैं ना, इसलिए ये गलत हो गया, क्योंकि कैन नेवर का मतलब मैंने क्या बोला, श्योरिटी में, कि अगर वो अब नहीं है तो कभी हो भी नहीं सकते। बट ये तो पॉसिबिलिटी में ट्रू होगा, सारा बाउल तो यूटेंसिल हो सकता है ना, पॉसिबिलिटी मान के चल सकते हैं। ये कहते हैं कभी भी नहीं हो सकते, कभी भी नहीं हो सकते मतलब श्योरिटी में डिमांड कर रहा है, तो ये गलत माना जाएगा। ओके, दूसरा, सारे ग्लासेस कभी भी यूटेंसिल नहीं हो सकते। आप खुद सोचो, अगर कुछ ग्लासेस यूटेंसिल हैं, अगर आधी क्लास पास है तो सारी क्लास पास नहीं हो सकती क्या? हो सकती है ना। इसी वजह से अगर कुछ ग्लासेस यूटेंसिल का पार्ट हैं, क्या सारा ग्लासेस यूटेंसिल नहीं हो सकता? हो सकता है। बट ये क्या कह रहा है, कैन नेवर, कि कभी हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते भाई, ये तो हो सकते थे, इसकी तो पॉसिबिलिटी वैलिड है। जहां पॉसिबिलिटी वैलिड होती है वहां पर कैन नेवर के केसेस हमेशा क्या होते हैं, फॉल्स होते हैं। तो यहां पर आंसर क्या रहेगा, नाइदर नोर, ना पहला अनुसरण करता है ना दूसरा।
पॉइंट में अगर कोई भी कंफ्यूजन हो, इन पॉइंट्स को रिवाइंड करके देख लो, समझो, अंडरस्टैंड करो मैंने बोला क्या है, ठीक है, उन चीज़ों को ग्रेस्प करो, तभी ये कंसेप्ट क्लियर होंगे। Can never अगर पेपर में आ गया ना, इसकी वजह से मार खाओगे फिर, समझ में आई बात, और आपका ही सही होगा ये फॉर श्योर, अगर आप अंडरस्टैंड कर लेते हो can never है क्या। ओके, चलो अगला देखिए क्या है। Only a few grasses are green, केवल कुछ ही हिस्सा ग्रासेस का ऐसा है जो ग्रीन बन के बैठे हैं, रिमेनिंग ग्रासेस जो है वो ग्रीन नहीं है। Some grasses are not brown, कुछ हिस्सा ग्रासेस का ब्राउन नहीं है, ठीक है। तीसरा, कोई भी ब्राउन वाइट नहीं है। क्लियर है वेन डायग्राम? केवल कुछ ही ग्रासेस जो है वो ग्रीन है, कुछ ग्रासेस ब्राउन का पार्ट नहीं है, कोई भी ब्राउन वाइट नहीं है। नेगेटिव का स्टेटमेंट्स है डीडीए के पेपर में। सभी ग्रासेस ग्रीन होने की संभावना है, क्या सारा ग्रास ग्रीन हो सकता है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि कुछ ग्रासेस तो ग्रीन है ही नहीं, तो सारा ग्रास ग्रीन कहां से हो जाएगा? स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट हो जाएगी। ये श्योरिटी में है दोनों। कुछ ग्रास वाइट नहीं है, कुछ ग्रासेस वाइट नहीं है, तो कुछ ग्रासेस के केस में ग्रास का ऐसा पोर्शन दिखना चाहिए था जो वाइट के साथ नेगेटिव रिलेशन बना रहा हो। अब आप कहेंगे ये है तो सही, बट ये नेगेटिव रिलेशन है, ये पोर्शन तो ग्रास का ब्राउन है ही नहीं। अगर ये ग्रास का ब्राउन पोर्शन होता पॉजिटिव तो हम मान लेते ये पोर्शन ग्रास का वाइट नहीं है, बट ये तो नेगेटिव रिलेशन बना रहा है, कॉमन हिस्सा होना चाहिए था, तो ये भी गलत, क्योंकि ग्रास और ब्राउन के सॉरी वाइट के रिलेशन को लेके हम डाउट में चल रहे हैं। ग्रीन और ब्राउन के रिलेशन को भी डाउट में लेके चल रहे हैं, तो ये भी गलत हो गया। Answer would be none follow, कोई अनुसरण करता ही नहीं है, ठीक है। अगला, ऑल बुक्स आर पेपर्स, सभी बुक्स पेपर्स हैं, सारे नॉवेल्स भी पेपर्स हैं, सभी नॉवेल्स पेपर्स का पार्ट है, और कुछ पेपर कवर नहीं है। Some papers are not covers. चलो निष्कर्ष, some books are not novels, कुछ हिस्सा बुक्स का नॉवेल्स नहीं है। कहाँ है रिलेशन गिवन? फॉल्स। श्योरिटी में दिखना चाहिए ना। Some covers may not be papers, कुछ कवर पेपर नहीं हो सकते, कुछ कवर पेपर नहीं हो सकते, ठीक है, नहीं हो सकते क्योंकि हमें गिवन है कुछ पेपर कवर नहीं है। और रिवर्स में अगर पूछा जाए some cover are not paper, वो फॉल्स होता है ना, क्योंकि पेपर टू कवर तो क्लियरिटी है, कवर टू पेपर क्लियरिटी नहीं है। और अगर कवर टू पेपर की क्लियरिटी नहीं है देन एवरीथिंग इज पॉसिबल. हाँ ठीक है कि कुछ हिस्सा कवर का पेपर नहीं हो सकता हो, यही वाला पोर्शन क्या पता यही वाला ना हो सकता हो, तो इसकी संभावना है only second follow. Only a few rocks are seas, केवल कुछ ही हिस्सा रॉक्स का ऐसा है जो सीज का पार्ट है, मतलब रिमेनिंग पोर्शन रॉक का सीज नहीं है। एक सेकेंड।
अगला, ऑल सीज आर लैंड्स, सारा पोर्शन सीज का लैंड के अंदर आ रहा है और कुछ लैंड ऐसे हैं जो रिवर्स हैं। वो क्या थे? ये रॉक्स थे। चलो निष्कर्ष देखो क्या कहता है। पहला, सभी रॉक सीज हो सकते हैं, क्या ये संभावना है? सभी रॉक सीज का पार्ट हो सकते हैं, आप खुद सोचो। सारा रॉक क्या सीज हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों? केवल कुछ ही रॉक जो है वो सीज हैं, रिमेनिंग रॉक सीज का पार्ट नहीं थे। ठीक है, अगला, सारे रॉक लैंड हो सकते हैं। ये देखो सारा रॉक लैंड हो सकता है जी, बिल्कुल हो सकता है। ये देखो सारा रॉक यहां पर आ सकता है, ऐसा भी हो सकता है। ये देखो सारा रॉक तो लैंड हो सकता है ना। देखो some rocks are seas, some rocks are not seas, ये वाली स्टेटमेंट यहाँ पर ड्रॉ डिफाइन कर सकते हैं हम। देखो स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रही, तो दूसरे वाला निष्कर्ष या पॉसिबिलिटी बिल्कुल वैलिड है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। दूसरा कंक्लूजन देखो कितना इंपॉर्टेंट है। Some windows are not doors, कुछ हिस्सा विंडोज का डोर्स नहीं है। सम डोर्स आर फैंस, कुछ हिस्सा डोर का फैन बन के बैठा है और कोई भी फैन जो है वो बल्ब नहीं है। निष्कर्ष, सभी बल्ब डोर होने की संभावना है। सभी बल्ब के डोर होने की संभावना है जी बिल्कुल है, यहां हो सकता है क्योंकि इस वाले डोर का बल्ब के साथ कनेक्शन नहीं गिवन। सभी डोर के विंडो होने की संभावना है, क्या सभी डोर विंडो हो सकते हैं? हो सकते हैं, क्योंकि हमें गिवन है some window are not door, कुछ हिस्सा विंडो का डोर नहीं है, बट सारे डोर तो विंडो हो सकते हैं। ये देखो सारा डोर विंडो हो सकता है और कुछ विंडो का पोर्शन डोर नहीं है। स्टेटमेंट भी रख ली, कॉन्ट्राडिक्शन भी नहीं हुई और कंक्लूजन भी वैलिड बनवा दिया। ट्रू, क्योंकि हमें डोर से लेके विंडो तक की क्लियरिटी नहीं थी। ठीक है, अगला, only a few red are yellow, केवल कुछ ही हिस्सा रेड का ऐसा है जो येलो बन के बैठे हैं, मतलब रिमेनिंग पोर्शन रेड का येलो नहीं है। कोई भी येलो जो है वो ब्लू नहीं है और सारे ब्लूज जो हैं वो ग्रीन का पार्ट है। निष्कर्ष देखिए क्या कहता है, कहता है some green are not yellow, कुछ हिस्सा ग्रीन का येलो नहीं है। ट्रू, येलो ब्लू नहीं है तो ब्लू भी येलो नहीं है, तो पोर्शन जो ग्रीन का ब्लू बन के बैठे थे वो भी येलो नहीं है। सारे रेड येलो हो सकते हैं, क्या संभावना है? फॉल्स। दो तीन बार डिस्कस हो गया ये तो। सारा रेड येलो कहाँ से हो जाएगा, क्योंकि कुछ रेड तो येलो है ही नहीं। ठीक है, ओनली वन फॉलोज।
No deo is a perfume, कोई भी हिस्सा डीओ का परफ्यूम नहीं है। ऑल परफ्यूम्स आर पाउडर्स, ये परफ्यूम है, सारे परफ्यूम्स जो हैं वो पाउडर का पार्ट है। उसके बाद कुछ पाउडर्स ऐसे हैं जो शैम्पू बन के बैठे हैं। चलो निष्कर्ष पे आइए, सभी डीओ पाउडर होने की संभावना है क्या? सारा डीओ पाउडर हो सकता है? हो सकता है जी, सारा डीओ पाउडर के अंदर यहां पर आ सकता है। अगर पूछा जाता कि सारा पाउडर डीओ हो सकता है, वो गलत हो जाता। क्यों? जब सारा पाउडर डीओ बना तो वो परफ्यूम को भी डीओ का पार्ट बना देगा, स्टेटमेंट की कॉन्ट्राडिक्शंस हो जाएंगी। Some deo are shampoo, surety में गिवन है, क्या कुछ हिस्सा डीओ का शैम्पू के अंदर दिखा? विजिबल नहीं है तो ये गलत। तो देखो ये मिक्सिंग मत कर देना, कहीं श्योरिटी में भी पॉसिबिलिटी आप अप्लाई कर दो, ठीक है, वो गलत होगा फिर आपका। चलिए अगले पे आइए, नेक्स्ट, फ्यू पेन्स, फ्यू का मतलब होता है some, some pens are staplers, कुछ हिस्सा पेन का स्टेपलर्स बन के बैठे हैं। उसके बाद कोई भी स्टेपलर जो है वो पेंसिल नहीं है, कोई भी स्टेपलर पेंसिल नहीं है, ये पेन है और ये पेंसिल, सभी पेंसिल्स जो हैं वो शार्पनर्स हैं। डायरेक्ट क्रॉस का रिलेशन स्टेपलर और पेंसिल में गिवन है। कोई भी स्टेपलर शार्पनर नहीं है, स्टेपलर और शार्पनर में कहाँ क्रॉस दिखा? नहीं विजिबल तो गलत। कुछ पेन पेंसिल हो सकते हैं, क्या ये संभावना है? कुछ पेन पेंसिल हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं, ये वाला पेन पेंसिल हो सकता है, ट्रू। सारा पेन पेंसिल हो सकता है? नहीं, क्योंकि कुछ हिस्सा पेन का तो पेंसिल है ही नहीं, सारा पेन कहाँ से हो जाएगा पेंसिल? समझ आ गई बात? तो चीज़ें आसान हैं, बस अंडरस्टैंडिंग के साथ क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्या डेटा क्या गिवन है आपको, ठीक है, उसी के बिहाफ पे कंक्लूजन ट्रू फॉल्स मार्क होते हैं, उन्हीं के बिहाफ पे पॉसिबिलिटीज डिसाइड होती हैं। ओनली ये सिंगल क्वेश्चन करवाऊंगा, एग्जाम में अभी तक आया नहीं है, बट फिर भी नॉलेज दे देता हूं आपको इस चीज की। ओनली ग्रेप्स आर पपाया, देखो ओनली जो है, है तो ये एफर्मेटिव का पार्ट, मतलब ऑल के इक्विवेलेंट, बट इसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जो है आपस में पोजीशन हमेशा एक्सचेंज करते हैं, तो इसका मतलब क्या होगा? ऑल पपायाज आर ग्रेप्स. इसका मतलब क्या हुआ कि केवल और केवल ग्रेप्स ही हैं जो पपायाज बन के बैठे हैं, तो मतलब पपायाज का किसी और तीसरे पैरामीटर के साथ कोई भी रिलेशन पॉसिबल नहीं हो सकता। ओनली का मीनिंग ये है। जैसे आगे देखिए, सम ग्रेप्स आर मैंगो, ये गिवन हो गया।
और गिवन हो गया no mango is a lychee. ये क्वेश्चन थोड़ा केयरफुली समझ लेना, इसमें बहुत से कंक्लूजन मैं आपको बताऊंगा क्योंकि ओनली से रिलेटेड है ना क्वेश्चन। पहला देखिए, some papayas are not lychee, कुछ हिस्सा पपाया का लीची नहीं है। अब आप कहेंगे पपाया और लीची में तो रिलेशन ही नहीं गिवन, तो ये फॉल्स हो गया श्योरिटी में, बट ये ट्रू है। क्यों? क्योंकि केवल ग्रेप्स ही हैं जो पपायाज बन के बैठे हैं। इस पपाया का कंप्लीट किसी और पैरामीटर के साथ कोई भी रिलेशन नहीं हो सकता। मतलब अगर यहां पर आपसे पूछा जाए ना कि नो पपाया इज मैंगो, कोई भी हिस्सा पपाया का मैंगो नहीं है, तो ये भी ट्रू है। अब आप कहेंगे क्रॉस तो दिखा ही नहीं है, बट ओनली की सेंस तो यही कहती है ना, कोई भी पपाया मैंगो नहीं है, जी बिल्कुल ठीक है। कोई भी पपाया लीची नहीं है, जी बिल्कुल ठीक है। Some grapes are not mango, कुछ हिस्सा ग्रेप्स का मैंगो नहीं है, जी बिल्कुल ठीक है। ये पोर्शन ग्रेप्स का ऐसा है जो मैंगोज नहीं है। क्यों? क्योंकि केवल ग्रेप्स ही हैं जो पपायस बन के बैठेंगे, पपायस का किसी के साथ कोई रिलेशन पॉसिबल ही नहीं हो सकता। समझ आया? तो ये ओनली की सेंस है। सम पपायाज आर मैंगो, क्या कुछ हिस्सा पपाया का मैंगो है? ये गलत हो गया फिर, ठीक है। आंसर होगा यहाँ पर ओनली वन फॉलो। तो ओनली वाला काफी इंपॉर्टेंट है, पीछे चेक कीजिएगा, Syllogism मेरे नाम से सर्च कर लेना या Syllogism e1 coaching center ऐसे सर्च कर लेना। पिछले सेशन में पाँच साल की जो टीसीएस सीरीज चलाई थी उसमें देख सकते हो, उसमें एक दो क्वेश्चन मैंने और डिस्कस किए होंगे ओनली से रिलेटेड, वो उठाइए उसको सॉल्व करके देखो, वहां पर और इलेबोरेट किया हुआ है मैंने ओनली का केस। ओके, तो चीज़ें कर लो। ओनली का केस अभी तक आया नहीं है तो ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं रखूंगा आपको, इसलिए एक आधा क्वेश्चन करा के इसकी सेंस बताइए। और देखें क्या सारा ग्रेप्स मैंगो हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि सिर्फ ग्रेप्स ही हैं जो पपायाज होंगे। अगर ग्रेप्स को मैंगो का पार्ट बना दिया तो पपायाज भी तो मैंगोज बन गया, फिर ये ओनली की सेंस खत्म। कहाँ गए? केवल और केवल ग्रेप्स ही पपायाज थे, मतलब पपाया तो मैंगो नहीं हो सकते ना फिर। समझ आ गई बात? तो ये चीज़ें इस तरह से हैंडल होती हैं ओनली के केस में। तो ये था हमारा इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन। बताइएगा जल्दी से और ओवरऑल बताइए सेशन आपको लग कैसे रहे हैं। ये ना हो कि हम ऐसे ही अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं और आपका टाइम भी वेस्ट कर रहे हैं, तो उसका देखो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको फ्रूटफुल लग रहे हैं सेशंस तो प्लीज़ कन्वे कीजिए और क्या इंप्रूवमेंट हो सकती है वो भी बताइए। बात रही एक और, पेशेंस रखो। कोई कहता है जी कैलेंडर पहले करवाओ, कोई कहता है जी सिटिंग पहले करवाओ, कोई कहता है ब्लड रिलेशन पहले करवाओ, बारी बारी से सारे हो जाएंगे। आपके एग्जाम से पहले सारे कवर हो जाएंगे और जल्दी ही वीडियोस मिलेंगी अब, क्योंकि टाइम काफ़ी कम है। हमने ये डिसाइड किया है कि जिस बच्चे को जो भी टॉपिक करना है अपने हिसाब से वो कर सकता है। हम जल्दी से जल्दी वीडियोस अपलोड कर देंगे। अब देखो जो चीज़ चाहिए, पेशेंस रखो, एग्जाम से पहले पहले हो जाएंगे। मॉक टेस्ट के लिए आपको प्रैक्टिस करने के लिए भी सफिशिएंट टाइम मिलेगा। पेशेंस रखिए बस, सारे टॉपिक्स कवर कर देंगे जो भी इंपॉर्टेंट है। ओके, रही बात इस सेशन की पीडीएफ की, ये देखो मैं फिर से बता रहा हूँ, ऐप डाउनलोड करो, इस यूट्यूब पीडीएफ नाम का एक टैब है। अब ये वीडियो आपको मे भी मिलेगी, चेक कर लेना इसकी डेट क्या है, ठीक है। शायद ये आपको अगस्त 2024 में जाके मिले, ओके, या जुलाई 2024, चेक कर लेना। मैं वैसे ये बना तो जुलाई में रहा हूँ, ठीक है, बट हिसाब से हो गया ना, जैसे एक वीडियो आज डाल दी तो बच्चों को टाइम चाहिए आज वाली वीडियो को कंप्लीट करने का, एक दो दिन चाहिए, बफर मान के चलते हैं ना हम, तो एक दो तीन दिन के गैप में ही दे सकते हैं अगली वीडियो। अगर जुलाई में डली है तो जुलाई 2024 का फोल्डर देख लेना, अगस्त में डली है तो अगस्त 2024 का फोल्डर देख लेना। तो डिस्क्रिप्शन में ऐसा टाइम लिखा आ जाता है कि वीडियो अपलोड कब हुई है, उसी हिसाब से उठा लेना। जो इस वीडियो का नेम है उसी नेम से आपको यहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। चीज़ें सब कुछ बता देते हैं, पता नहीं बच्चे क्यों पूछते हैं। बाकी कोई भी क्वेरी है टीम से पूछ सकते हो, WhatsApp कीजिए, कोई भी डाउट आता है अगर आपको, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको रिवर्ट मिल जाएगा। WhatsApp पे मैसेज ही कर दीजिए। कई बच्चे कहते हैं जी कॉल नहीं लग रहा, भाई इतने सारे बच्चे होते हैं, लाइन बिजी होती है, तो क्या करें बताओ, वो भी नहीं है पेशेंस। WhatsApp कर दो, चौबीस घंटे के अंदर रिवर्ट मिल जाएगा वर्किंग आवर्स में। ऐसे नहीं है दो दिन की छुट्टी पड़ गई तो उसमें भी एक्सपेक्ट कर रहे हो भी आपने तो चौबीस घंटे बोला था, मैं नहीं जाके रिप्लाई करूँगा ना एक एक को, पढ़ाएंगे कब हम फिर, ठीक है। बाकी अगले साल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, एक्सेस कर सकते हो। पेड कोर्स में देखना है किस तरह से टीच करते हैं, तो यहाँ पर पेड कोर्स का एक डेमो फोल्डर मिलेगा। यहाँ पर हमने complete topic free of cost डाल रखा है, वहाँ से आइडिया ले लो कि हम paid courses में कैसे टीच कर रहे हैं। टोटली वीओडी बैच है, without wasting a single second of yours. ना मेरा वेस्ट होगा ना आपका वेस्ट होगा, टू द पॉइंट बात होगी, टॉपिक से रिलेटेड समझाई जाएंगी हर एक चीज़, वन गो में सारे के सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। स्पेशली रिकॉर्डेड सेशंस होते हैं, ये नहीं है कि हमने लाइव पढ़ाया और लाइव का ही रिकॉर्डेड आपको दे दिया, चिपका दिया, ऐसा नहीं है। उसमें आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। स्पेशली रिकॉर्डेड बैचेज हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिलेंगी। ऐप के अंदर नहीं भी लेना तो कोई दिक्कत नहीं है, एटलीस्ट ऐप पे तो आओ, देखो तो सही, चीज़ें पढ़ के तो देखो, बहुत सी चीज़ें आपके लिए फ्रूटफुल रहने वाली हैं, ठीक है। चलो, ये हमारा आज का सिक्स्थ टॉपिक कंप्लीट होता है। जल्दी मिलते हैं फिर अगले टॉपिक के साथ। अगला टॉपिक में भी ब्लड रिलेशन या सिटिंग पजल ही होगा, दोनों में से मैं देख लूँगा कौन सा कन्वीनियंट है कराना आपकी डिमांड के ऊपर। ब्लड रिलेशन या सिटिंग में से कुछ ना कुछ टॉपिक देखेंगे। सिटिंग या पजल का सेशन रहेगा या ब्लड रिलेशन का, क्योंकि बच्चे कह रहे थे पहले ही बता दिया करो कौन सा टॉपिक रिवाइज होगा, तो इन दोनों में से कोई एक टॉपिक रिवाइज होगा, ठीक है। जल्दी ही मिलता हूँ अगले सेशन में। Take care.